हेलो नमस्कार दोस्तों, तो आप लोग कैसे हैं? सब लोग अच्छे होंगे, बढ़िया से एग्जाम भी आप लोगों का हुआ होगा। तो जितनी जल्दी हो सके आप लोग सभी लोग जुड़ते जाइए, एग्जाम का कंप्लीट एनालिसिस करेंगे, कंप्लीट एनालिसिस। मेरिट से सबसे पहले मेरिट की ही बात कर लेंगे, लगभग मेरिट कितनी जाएगी, कैसे जीएस में कौन से क्वेश्चन सही हैं, कौन से क्वेश्चन गलत हैं, उसके अलावा हिंदी की मेरिट, टोटल मेरिट और कौन से लोगों को तैयारी करनी चाहिए, किन लोगों को तैयारी करनी चाहिए आगे मेंस के लिए, किन लोगों को और जो आने वाले एग्जाम है, चाहे पीसीएस 2024 जो 17 मार्च को है, या इलाहाबाद हाई कोर्ट जो है का RO/ARO जो आ रहा है उसका, या एलटी ग्रेड का क्या करना चाहिए, कैसे करना चाहिए, कहां से पढ़ना चाहिए, सब चीज पे चर्चा करेंगे। सबसे पहले पेपर क्वेश्चन, फटाफट क्वेश्चन करते हुए जाएंगे, उसके बाद हम लोग चर्चा करेंगे किस चीज पर, उसके बाद हम लोग चर्चा करेंगे सीधे सीधे जो है कहां पर चर्चा करेंगे आपके जो है मेंस के आ, क्या क्या कैसे प्रोग्राम है, क्या चीजें हैं सारी। पहले मेरिट पर चर्चा हो जाए, अन्य चीजों पर चर्चा हो जाए, आज के क्वेश्चन पर चर्चा हो जाए, आप लोग जो करके आए हैं अभी भी। तो जल्दी जल्दी से आ जाइए अब सभी लोग, बस दो, दो चार सेकंड और वेट करते हैं, फिर सब लोगों को तुरंत शुरू हो जाएंगे, हम लोग आगे क्वेश्चन करेंगे। जितनी जल्दी हो सके आ जाइए, जितनी जल्दी हो सके आ जाइए सभी लोग। जितनी तेजी से आप लोग आएंगे उतनी तेजी से काम होगा। जितनी तेजी से आप लोग जुड़ सकें जुड़ जाइए फटाफट, बिना देर किए हुए फटाफट जुड़ जाइए आप सभी लोग। सबके कमेंट्स भी जो है देखें कि कौन कौन से हैं, क्या क्या हैं, कहां कहां जो है सभी लोग क्या कहना चाह रहे हैं, सबकी बातें सुन ली जाए और फिर हम लोग चर्चा करते हैं सीधे क्वेश्चन आंसर पर। ठीक है, चलिए फटाफट जुड़िए, पचहत्तर छिहत्तर लोग हैं अभी, और जल्दी से जुड़ जाइए, जितनी तेजी से हो सके सब लोग जुड़ जाएं। ठीक है, तो फटाफट जुड़ जाइए। वेरी गुड, बहुत बढ़िया, वेरी गुड, और जल्दी से जुड़िए सभी लोग। देखिए सभी लोग बहुत मेहनत करके आए हैं सवेरे पेपर, उसके बाद में जो है सभी लोगों ने जो पेपर देकर आए हैं, और कुछ लोग के मन में हलचल निश्चित तौर पर होगी कि क्या किया जाए, कैसे किया जाए। हम्म, चलिए ओके, फटाफट फटाफट जल्दी से जल्दी चलिए क्वेश्चन हम लोग करते हैं, हम लोग चलते हैं आप अपना क्वेश्चन और तेजी से जितनी तेजी से हो सके क्वेश्चन पर आते हैं हम लोग सीधे। जुड़िए जुड़िए फटाफट जुड़िए जुड़िए आप सभी लोग। चलिए क्वेश्चन नंबर वन से ही स्टार्ट कर दिया जाए और तेजी से करेंगे। देखिए क्वेश्चन आप सभी लोगों ने अच्छे से देख लिया है, मैं इसमें नोट करके लाया भी हूं, आप सबको पता भी है। चलिए सी कौन सा सेक्शन करेंगे हम लोग? ये पेपर क्या है, सी है। पेपर जो है सी है आपका, ये क्या है, सी कोड, सी। जो सी कोड है उसके बारे में पहले देख लेते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन जो है, पहला क्वेश्चन है, देखिएगा ध्यान से, जैसे जैसे ऊंचाई बढ़ती है पानी का क्वथनांक घटता है। दूसरा ये है कथन, आपका कारण है ऊंचाई के साथ वायुमंडलीय दाब बढ़ता है। ये तो बी तो देखते ही कोई गलत काट देगा, तुरंत गलत कर देगा और तुरंत इसको कट करना है। और जैसे जैसे ऊंचाई बढ़ती है पानी का क्वथनांक घटता है, ये बिल्कुल सही है, यानी A the right answer, one का ए। अब आगे बढ़ते हैं, हम लोग चलते हैं दो पर, दो, दो पर हम लोग चलते हैं और क्वेश्चन नंबर दो पर आते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा शहर वर्तमान में अफगानिस्तान में स्थित नहीं है? Ghazni, Fergana, Kandahar, Samarkand. Answer is A again, यानी फरगना और समरकंद नहीं है। अब आते हैं तीसरे क्वेश्चन पर। तीसरे क्वेश्चन का आंसर आप लोग देखिए फटाफट जल्दी से, बिना देर किए हुए आप लोग आगे बढ़ेंगे। और तीसरा क्वेश्चन हम लोग देख, देखते हैं इसका क्या आंसर है, इस पर हम लोग चलते हैं, बात करते हैं। ठीक है, तो इसका हम लोग थोड़ा बात कर लेते हैं। तीसरा क्वेश्चन का आंसर क्या है, इस पर भी चर्चा हो जाएगी हमारी, तब बात बनेगी। ठीक है, तीसरे क्वेश्चन का आंसर क्या है, फटाफट एक दो तीन करके चल दें, चलेंगे। सी कोड का है, ये कोड सी है। तीसरे का आंसर आपका है डी, यानी जो है तीसरे क्वेश्चन डी है आंसर इसका, यानी उपरोक्त में से कोई नहीं, उपरोक्त में से कोई नहीं, ये आंसर है आपका, उपरोक्त में से कोई नहीं। भूरे हरे काले रंग के तीसरे छल्ले के साथ जो है, तीसरे छल्ले के साथ जो है ये आपका प्रतिरोध की बात कर रहा है। यहां पर प्रतिरोध के माध्यम से प्रवाहित होने वाली धारा, सॉरी तीसरे का, सॉरी तीसरे का सैयद वंश के सुल्तानों का सही क्रम, सैयद वंश के सुल्तानों का सही क्रम। तीसरा क्वेश्चन है सैयद वंश के सुल्तानों का सही क्रम, इसमें है डी, यानी वन टू थ्री फोर। सबसे पहले खिज्र खां सैयद वंश में मोहम्मद शाह, मुबारक शाह, अलाउद्दीन आलम शाह, यानी one two three four is the right answer. Third का डी आंसर है। अब आगे हम लोग बढ़ते हैं फोर्थ में, फोर्थ में है जो है आपका डी अगेन, फोर्थ में डी, यानी भूरे हरे और काले रंग के पहले दूसरे तीसरे छल्ले। कलर कोड के हिसाब से प्रतिरोध होता है, कलर कोड के हिसाब से प्रतिरोध होता है। ठीक है, तो उसको देख लीजिए आप जो है इसमें चौथे का भी आंसर डी ही है। आगे देखते हैं कौन कौन साथी आए। मनोज चतुर्वेदी जी, प्रवीण एमएसडी, दीपेंद्र यादव, एपीएस का रिजल्ट आशुतोष सिन्हा पूछ रहे हैं। आते हैं सभी, गोलू पाठक, आशुतोष सिन्हा, विश्लेषण शुरू किया, विश्लेषण कर देते हैं, क्वेश्चन अगर देख लेते हैं आप लोग, नहीं तो फिर आगे विश्लेषण किया जाएगा कैसे क्या करना है। एपीएस का result sir code D, D का, आशुतोष सिन्हा जी, सब लोग वही बार बार पूछ रहे हैं पेपर के बारे में। रोहित यादव कुछ और कह रहे हैं, जो भी जो कह रहे हैं सब लोग अपना देखते रहिए फटाफट। पहले क्वेश्चन देखिए ना, इस गड़बड़ हो जाएगा। अब आते हैं फाइव में बी, फाइव फिफ्थ क्वेश्चन का आंसर आपका, यानी फिफ्थ क्वेश्चन का आंसर आपका यहां पर पांचवें क्वेश्चन का आंसर है आपका बी। फिफ्थ क्वेश्चन का आंसर आपका क्या है? बी है आंसर, बी आंसर है फिफ्थ क्वेश्चन में। फिफ्थ क्वेश्चन का आंसर बी। फिफ्थ क्वेश्चन क्या है? निम्नलिखित में से किसके क्षरण पर, कौन सा क्षरण के कारण नुकसान के बढ़ते हुए क्रम में और नलिका अपरदन, बौछारी अपरदन, नलिका एंड परत। आप देख लीजिए सबसे कम अपरदन होता है बौछार में, बौछार में बौछारी सबसे कम, उसके बाद परत, उसके बाद आपका आता है नलिका, फिर लास्ट में आता है अवनलिका अपरदन। यानी इसका सॉरी इसका आंसर है किसका, हाँ इसका आंसर है बी। यानी सबसे पहले ये सेकंड, सेकंड यानी आपका जो है ये बौछारी, बौछारी के बाद आता है परत, परत के बाद आता है जो है आपका नलिका, फिर अवनलिका, यानी फाइव में बी। और सिक्स में चलते हैं हम लोग, सिक्स क्वेश्चन के आंसर पर चलते हैं हम लोग, बढ़ते हैं जो है सिक्स क्वेश्चन पर, जिसमें आंसर है आपका बी। यानी क्या है क्वेश्चन ये देख लेते हैं। भारत के महान्यायवादी के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ये प्रधानमंत्री की मर्जी तक पद पर बने रहते हैं? बिल्कुल नहीं, ये प्रधानमंत्री के मर्जी से नहीं, ये राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत पद धारण करते हैं। और जो राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत धारण करता है उसको राष्ट्रपति ही हटा सकता है और कोई नहीं। यानी कि ये पहला गलत है और दूसरा सही है, ये संसद के सदस्य के विशेषाधिकार के हकदार नहीं है, ऐसा कह रहा है ये। तो इसका मतलब ये हो गया आपका सिक्स में यहां पर ये संसद सदस्य के विशेषाधिकार के हकदार नहीं है लिख रहा है, जबकि विशेषाधिकार के जो है हकदार हैं ये, ठीक है। यानी इसको देखना पड़ेगा, पहला वाला इसमें टोटली गलत है। और संसद के सदस्य तो नहीं होते हैं, ये संसद के सदस्य नहीं होते हैं, लेकिन यहां पर जो है ये दोनों, इसका आंसर आएगा जो है डी, दोनों नहीं, यानी ये ना तो एक ना दो, क्योंकि जो है संसद के सदस्य के पद के विशेषाधिकार में आते हैं ये, इनको विशेषाधिकार मिलता है, मिलता है। आगे चलते हैं हम लोग, अभी आते हैं, भागिए नहीं, आप लोगों से चर्चा, चर्चा करेंगे, सब लोगों पर चर्चा करेंगे, सारी चीजों पर चर्चा करेंगे जो भी है। पवन सिंह जी, अमित पेपर आउट हो गया है सर, सेंटर पर लड़के कह रहे थे, जो भी आई डोंट नो इन, इन चीजों के बारे में मुझे कुछ नहीं मालूम भाई। आगे हम लोग सातवां चलते हैं, सातवें क्वेश्चन पर हम लोग चलते हैं और आगे बढ़ते हैं, देखते रहिए क्वेश्चन पर हम लोग चलते हैं आगे। क्वेश्चन, सॉरी इतना ही है क्या, जस्ट होल्ड ऑन प्लीज। तो हम इस पे बताते चलते हैं, इस पर आप लोग नोट करते जाइएगा, नोट करते जाइएगा जो भी आपका पेपर है, ठीक है। अब आगे आते हैं हम लोग सातवें क्वेश्चन पर आते हैं। सातवां क्वेश्चन आपका यहां है, आप होल्ड करिएगा, थोड़ा भागिएगा नहीं, सभी लोग रुके रहिएगा, भागने की जरूरत नहीं है। स्विमिंग पूल में वास्तविक गहराई से कम गहरा प्रतीत होने के लिए क्या क्या जो है, किस, कौन जिम्मेदार है? अपवर्तन, आप सभी लोग जानते हैं अपवर्तन जिम्मेदार है। सेवन में सी, ये सी नंबर कोड वाला पेपर हम डिस्कस कर रहे हैं, सी कोड वाला, कोड नंबर सी वाला कर रहे हैं हम लोग। सातवें का है अपवर्तन। अपवर्तन स्विमिंग पूल में वास्तविक गहराई से कम गहराई प्रतीत होने के कारण अपवर्तन है। और अब आते हैं हम लोग कहां पर, आठवें क्वेश्चन पर आते हैं हम लोग, क्वेश्चन नंबर एट पर आते हैं, जिसका भी आंसर सी है, यानी ए और आर दोनों सत्य हैं और आर सही की व्याख्या, ए की व्याख्या करता है। क्या है ये? इन निम्नलिखित कह रहा है कि जो है इस किसके बारे में, फाइव आई संयुक्त राज्य America, Canada, Britain, Australia, New Zealand सहित पांच देशों का एक खुफिया संगठन है। बिल्कुल पांच देशों का एक खुफिया संगठन है, बिल्कुल सही है। दूसरा कह रहे हैं ये स्टोन घोस्ट नामक एक सामूहिक गुप्त डेटाबेस के माध्यम से अपने हितों की रक्षा के लिए खतरों के बारे में खुफिया जानकारी साझा करते हैं। दोनों सत्य हैं और सही व्याख्या भी है, ये दोनों सत्य हैं और सही व्याख्या भी है। अब आते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ, यानी अगले क्वेश्चन पर हम लोग आते हैं और क्वेश्चन नंबर है आपका अब कौन सा, नाइन्थ, नाइन्थ क्वेश्चन पर हम लोग आते हैं। और देखिए अब नाइन्थ क्वेश्चन का आंसर क्या है, का नीचे दिए गए दो कथन है, एक और आर, जो है कथन और कारण। पहला है अनाज वाली फसलों के साथ अंतर सस्यन के रूप में शामिल होने पर दलहने पूरक फसलों के रूप में कार्य करती हैं, दलहने पूरक फसलों के रूप में कार्य करती हैं। फिर कह रहा है मूसला जड़ वाली जो प्रणाली वाली दलहने रेशेदार जड़ प्रणाली अपना वाले अनाजों की फसलों के साथ पोषक तत्व नमी के लिए प्रतिस्पर्धा नहीं करती। बिल्कुल सही बात है। जो इंटरक्रॉपिंग होती है, जो इंटरक्रॉपिंग होती है, सुनते रहिए, अभी आते हैं मेरिट पर भी बात करेंगे भाई, कितनी मेरिट जा रही है, किसका होगा किसका नहीं होगा, किसको मेंस की तैयारी करनी चाहिए किसको नहीं करनी चाहिए, किसको आने वाले पीसीएस की तैयारी करनी चाहिए, किसको आने वाले इलाहाबाद हाई कोर्ट की तैयारी करनी चाहिए, सब चीजों पर चर्चा होगी, एक एक चीज पर चर्चा करेंगे। Each and every detail will be discuss here, सब कुछ डिस्कस होगा। आप लोग थोड़ा क्वेश्चन पर रहिए, क्वेश्चन का डाउट क्लियर कर लीजिए, उसके बाद जो करना है करिए। फिर हम लोग आते हैं यानी नौवां, जो अनाज वाली फसलों के साथ अंतर सस्यन के रूप में शामिल होने पर दलहने पूरक फसलों के रूप में कार्य करती है। दूसरा मूसला जड़ वाली, ये यानी नाइन्थ क्वेश्चन, दोनों सत्य हैं और सही व्याख्या भी करता है, और सही व्याख्या भी करता है, ये आप लोग देख लीजिए। फिर आप आते हैं दसवें पर। दसवां क्वेश्चन क्या कह रहा है, निम्नलिखित देखिए प्रोटॉन पाई मेसान की खोज पहले हुई, न्यूट्रॉन की खोज पहले हुई, इलेक्ट्रॉन की खोज, प्रोटॉन की खोज, और इस क्वेश्चन पर आप लोग आ जाइए, यानी C is the right answer. सबसे पहले सी इसका जो है पहले जान लीजिए, सी इसका राइट आंसर है। क्या आंसर है इसका? C, C is the right answer. यानी आप ये देख लीजिए, इलेक्ट्रॉन की खोज पहले, फिर प्रोटॉन की खोज आती है, फिर न्यूट्रॉन और पाई मेसान सबसे बाद में आता है।
फिर आता है आपका पाई मेसान सबसे बाद में आता है। ठीक है, तो इस तरह से जो है आप लोग इसको देख लीजिए, इस तरह से आप लोग इसको देखिए, बहुत सारे क्वेश्चंस हैं इसमें, देख लीजिए आप सभी लोग बिल्कुल जो है। और मुझे कमेंट्स अभी नहीं दिख रहे हैं लोगों के, अभी कमेंट्स मिलने लगे तो मैं आगे बढ़ाता हूं क्लास को, शायद क्लास दिख नहीं रही है। देखिए कमेंट्स नहीं आ रहे हैं आप लोगों के, just hold on please for a second. End कैसे हो गई क्लास? क्लास कट हो गई, एंड हो गई, तो क्यों नहीं दिख रहा कुछ बताओ? ये चेक करो, फटाफट चेक करो। आप लोग थोड़ा होल्ड करिएगा, धैर्य बनाए रखिएगा। मुझे आप लोगों के कमेंट्स नहीं दिख रहे हैं इसलिए मैं रुका हुआ हूं, क्योंकि आप लोगों से डिस्कस करना है, हर चीज डिटेल डिटेल में डिस्कस करना है। स्पेशली मेरिट जानना चाहते हैं, मेरिट के बारे में एग्जैक्ट आपको अभी लगभग लगभग मान लीजिए कि उसी के आसपास रहेगी, बात कर ली जाएगी। किसको आगे तैयारी करनी है, किसको नहीं तैयारी करनी है, कौन तैयारी करे कौन ना करे, इस बात को जो है हमें करना है। तुरंत आप लोगों के साथ इस बात को लेकर के डिस्कस करना है। आप लोगों को बिना किसी चीज को सोचे हुए आपको ये काम करना है। एक्सेप्ट कर लिया है, एक्सेप्ट, बिल्कुल। आप लोग थोड़ा धैर्य बनाकर रुके रहिए बस, बिल्कुल क्लास चल रही है, वेरी गुड। मुझे दिखाई नहीं दे रहा था कमेंट्स, तो इसलिए हमने जो है इस पर अभी हम लोगों ने सोचा कि कहीं ऐसा तो नहीं क्लास नहीं चल रही है। बिल्कुल थोड़ा होल्ड ऑन कीजिए, फिर आगे चलते हैं, हम अगले क्वेश्चन पर डिस्कस करते हैं। आप सभी लोग, सभी लोग बिल्कुल थोड़ा धैर्य बनाए रखिएगा, बिल्कुल थोड़ा सा धैर्य, एक एक चीज पर डिस्कस, भागिएगा नहीं, आ रहे हैं उन चीजों पर जो आपके मन में शंका है, जो आपके मन में जो डाउट है उस पर भी हम आ रहे हैं, पहुंच रहे हैं। बिल्कुल बिल्कुल आप लोग जरा सा होल्ड करिए बस, आप मैं देख लूं क्लास चल रही कि नहीं चल रही है। और आप सभी लोग आइए, सभी लोग भागना नहीं, एक एक चीज पर डिस्कस होगा, कोई ऐसी चीज नहीं होगी जिस पर डिस्कशन ना हो। ओके चलिए हम आगे बात करते हैं, हम लोग अगले क्वेश्चन पर बात करते हैं कि क्या है क्या नहीं है। चलिए आगे चर्चा करते हैं हम लोग, आगे चर्चा करते हैं हम लोग और बढ़ते हैं आगे।
आगे बढ़ते हैं और हम लोग आते हैं यानी थर्ड सी, सबसे पहले इलेक्ट्रॉन की खोज, फिर प्रोटॉन की खोज, न्यूट्रॉन की खोज, फिर जो है पाई मिसान की खोज, दसवें नंबर का क्वेश्चन। फिर आगे बढ़ते हैं ग्यारहवें नंबर क्वेश्चन पर और जो है हम लोग आगे बढ़ते हैं टेंथ नंबर क्वेश्चन पर, इलेवेंथ, इलेवेंथ नंबर क्वेश्चन पे हम लोग डिस्कस करेंगे। तो यहां पर आपका इलेवन नंबर क्वेश्चन आपके सामने है और हम लोग चर्चा कर लेते हैं इस पर। सबसे पहले एक कथन है दूसरा कारण, एक कथन दूसरा कारण। नंबर एक है क्या, दक्षिण अफ्रीका के संघर्षों में गांधी जी को राष्ट्रीय आंदोलन के नेतृत्व के लिए तैयार किया। दूसरा ग्यारहवां नंबर क्वेश्चन, दक्षिण अफ्रीका में भारतीयों के जुझारूपन को देखकर गांधी जी को विश्वास हो गया कि भारतीय किसी उद्देश्य के लिए जुझारू संघर्ष बलिदान के लिए तैयार हो जाएंगे। अब ए बी सी डी कौन सा सही है इसमें, ये भी क्वेश्चन हम लेकर आए हैं आप लोगों के सामने, इस पर चर्चा करते हैं। दोनों सही है बिल्कुल, इसमें इलेवेंथ में क्वेश्चन पर चर्चा हुई है, इलेवेंथ का ए यानी दोनों सही है, यानी यहां पर ए और आर दोनों सही हैं, आर ए की सही व्याख्या करता है। अब आते हैं हम लोग जो है बारह नंबर क्वेश्चन पर, बारहवें क्वेश्चन पर हम लोग आते हैं और क्वेश्चन क्या है आपका, एक धनराशि, एक धनराशि जो है वो सात परसेंट सालाना ब्याज की दर से पांच वर्ष में पांच सौ चालीस हो जाती है, पांच सौ चालीस, यही धनराशि नौ वर्ष में सालाना ब्याज पर, साधारण ब्याज पर तीन वर्ष में कितना हो जाएगी? इसका उत्तर है पांच सौ आठ रुपए, यानी D is the right answer. अब आते हैं हम लोग तेरह नंबर क्वेश्चन पर। तेरह में सी, तेरहवां क्या है सी, सी में मतलब क्या हुआ, सी का मतलब ये हुआ आपका तेरहवें में सी का मतलब ये होता है, आप इसको देखिए थोड़ा सा इसको हम आगे बढ़ा देते हैं, तेरहवें में सी और सी का मतलब आपका ये हुआ, यहां पर देखिए ए में थ्री यानी जया वर्मा सिन्हा रेलवे बोर्ड की पहली महिला अध्यक्ष, और बी में वन मनोज नाथ टेल जो है टेलकॉम फ्रॉम रिपब्लिक, टेल्स फ्रॉम रिपब्लिक के लेखक हैं, और श्रेया श्रेथा थाविसिन थाईलैंड के पीएम, मोहम्मद मोइज्जू मालदीव के राष्ट्रपति, यानी C is the right answer of this question. इस क्वेश्चन का आंसर है सी। अब आते हैं हम लोग चौदह नंबर क्वेश्चन पर। फोर्टीन नंबर क्वेश्चन सब कोई जानता है, बस केवल एक नहीं सुमेलित है, बस बाकी सब सुमेलित हैं। एक कौन सा नहीं सुमेलित है वो देख लेते हैं हम लोग, यानी सी सुमेलित नहीं है भाई, ये बी, बी, बी सुमेलित नहीं है। हिमालयन वन अनुसंधान संस्थान ये शिमला में है, कहां है? शिमला में। ये भैया वहां पर नहीं है, देहरादून में, शिमला में है, तो आप लोग देख लीजिएगा। सर आपके नोट से कितने क्वेश्चन आए? मेरे जो 99 वाली जो टेस्ट सीरीज थी करंट अफेयर्स की, सारे क्वेश्चन वैसे ही थे भाई, बाकी और चीजों पर आप लोग जानते हैं, बहुत सारी चीजें पढ़ाई गई, साइंस के हूबहू क्वेश्चन आए हैं, तमाम ऐसे क्वेश्चन यहां पर टैली किए हुए बहुत ज्यादा, और आगे भी टैली करते रहेंगे।
वो मेंस में देखिएगा नजारा एक तरफा टैली करेंगे। प्रीलिम्स में तो बहुत ही ज्यादा जो आपने पढ़ा, लेकिन प्रीलिम्स का लेवल चाहे वो जो है अलग था, यानी क्वेश्चन को उन्होंने और ज्यादा कठिन बनाने की कोशिश की थी। और मैं एक बार कहता भी रहा आप लोगों से कि आरओ पीसीएस से ज्यादा कठिन होता है, थोड़ा सा उसका लेवल और हाई होता है, तो कोई मानने को तैयार नहीं होता था। मैं बार बार बोल रहा था। एक बात मैं जो है वो बताऊं, मैं एक बार हमारे एक अधिकारी हैं, आईएएस अधिकारी हैं, उनसे मैंने ये बात, उन्होंने ऐसे कहा कि RO ARO क्या होता है, कौन सा कठिन एग्जाम होता है। हमने कहा सर इसका लेवल प्री का पीसीएस से कठिन होता है। तो उन्होंने मेरा मजाक बनाया, तो मैंने उनको सत्रह का और इक्कीस का पेपर दिखाया था, तो बोले नहीं यार होता तो है। तो चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग, पंद्रहवें क्वेश्चन पर आते हैं हम लोग, सीधा फिफ्टीन क्वेश्चन, अगर जल्दी जल्दी मिला लिया जाए नहीं तो गड़बड़ हो जाएगा। और फिफ्टीन क्वेश्चन पर आते हैं, फिफ्टीन क्वेश्चन के बारे में चर्चा कर लेते हैं तो बात बनेगी। फिफ्टीन क्वेश्चन यहां बड़ा करना इसको जो है बड़ा टेढ़ी खीर है। चलिए अब इस पर हम लोग चर्चा करते हैं, फिफ्टी बताते जाते हैं। सी में जिसके पास है उसका आंसर हो जाएगा। मैं पढ़ देता हूं यहां से, आप लोगों को पता नहीं क्लियर दिख रहा है या क्लियर नहीं दिख रहा है, I am not sure, but ये बड़ा करने की कोशिश करते हैं हम। चलिए पर्यावरण के संदर्भ में लिखित कथनों पर विचार कीजिए। पंद्रह क्वेश्चन, पंद्रहवां नंबर क्वेश्चन पर्यावरण के बारे में, जिसका आंसर है आपका क्या, बी, बी आंसर है, यानी केवल एक। इसमें कहा है एक अर्ध पारगम्य झिल्ली विलायक और विलयन के मध्य रख दी जाए तो विलायक के अणु इस झिल्ली में से निकलकर शुद्ध विलायक से विलयन की ओर प्रवाहित हो जाएंगे। Only one is the right answer, यानी पंद्रह में ए सही आंसर है आपका। पंद्रह का जो है पंद्रह सॉरी ए ए ए मतलब ये वाला, ए मतलब आपका ये हो जाएगा यहां पर, ये दोनों एक और दो दोनों, यानी A is the right answer. Fifteen में ए विलायक के प्रवाह की ये प्रक्रिया प्रतिलोम परासरण कहलाती है। ए यानी दोनों, एक और दो दोनों सही। पंद्रह परासरण वाले में दोनों सही है, परासरण वाले में दोनों का दोनों सही है, ठीक है। आगे बढ़ते, बीओ की वैकेंसी, एलटी की वैकेंसी और इलाहाबाद हाई कोर्ट की आने वाली वैकेंसी और अभी जो पीसीएस मेंस है उस पर भी चर्चा करने जा रहे हैं हम लोग, और कितना कट ऑफ जाएगा इस पर भी चर्चा करने जा रहे हैं। अब आते हैं सोलह नंबर क्वेश्चन पर। अगर आप सब लोग मिला चुके हैं तो कोई बात नहीं, मैं केवल यही डिस्कस करता हूं, अदरवाइज अगर आप लोग चाहें तो हम जो है देख दिखा सकते हैं। अब आते हैं सोलह नंबर क्वेश्चन पर। सोलह में केवल दो सही है, सोलहवें क्वेश्चन केवल दो, यानी उत्तर प्रदेश बजट के संदर्भ में बी सही है, ओनली दो सही है, only two B, answer is B. Budget का आकार सेवन लाख सिक्सटी थाउजेंड करोड़, फिर राजकोषीय घाटा दे रहे हैं चौरासी हजार आठ सौ तिरासी करोड़, ये सही है, लेकिन बजट का आकार सेवन लाख सिक्सटी थाउजेंड करोड़ नहीं था, यानी पहला गलत था, यानी only B is the right answer, यानी बी आपका आंसर है सोलह में। सत्रह क्वेश्चन पे आ जाते हैं हम लोग, सत्रहवें क्वेश्चन पर आते हैं और सत्रह क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को अभी मिलेगा, ठीक है।
इनका निधन के बारे में पूछा गया है, किसका निधन किया, कब हुआ था, ये आप लोग मिला लीजिएगा थोड़ा, ठीक है। फिर आगे चलते हैं 18 नंबर क्वेश्चन पर। 17 नंबर क्वेश्चन का भी मिलाया नहीं हमने, 18 क्वेश्चन, 18वें क्वेश्चन पर हम लोग चलते हैं अभी, ठीक है। 18वें क्वेश्चन पर हम लोग चलेंगे और इसको आप मिला लीजिएगा, फिर हम लोग आते हैं इस पर चर्चा करेंगे। ओके, चलिए अब हम लोग आते हैं 18 नंबर क्वेश्चन पर। 17 क्वेश्चन का आंसर आपको थोड़ा सा लेट मिलेगा बट मिल जाएगा। 18 नंबर क्वेश्चन पर आते हैं हम लोग, 18वें नंबर क्वेश्चन पर। चलिए क्या है, बीज, बीज गुणन चरणों में लिखित घटनाओं पर विचार कीजिए। प्रजनन बीज, औषधीय बीज, प्रमाणित बीज, केंद्रक बीज, क्या सही है 18 नंबर क्वेश्चन में? 18 नंबर क्वेश्चन में आपका सही है ए। ए यानी यहां पर ए आपका मतलब हो गया यहां, ए का मतलब हो गया यहां पर हो गया नंबर पहले 4 केंद्रक बीज, केंद्रक बीज, फिर प्रजनक, उसके बाद आधारीय बीज, फिर नंबर लास्ट में आएगा प्रमाणित सबसे बाद में केंद्रक, उसके बाद आएगा प्रजनक, उसके बाद आधारीय, फिर प्रमाणित बीज। अब क्वेश्चन नंबर 19 पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 19 को जो है देखते हैं हम लोग और आगे बढ़ते हैं। इसमें क्वेश्चन पर हम लोग थोड़ा सा इसको बढ़ाते हैं, क्वेश्चन को थोड़ा सा यहाँ जूम करते हैं और फिर देखते हैं, बिना जूम किए दिखेगा नहीं। चलिए आते हैं, भारत विश्व में जूट का सबसे बड़ा उत्पादक है। भारत का जूट उत्पादन पीली क्रांति के कारण बढ़ा है। भैया पीली क्रांति के कारण जूट कहां बढ़ता है? पीली क्रांति तो भैया तिलहन के लिए होती है, यानी आर गलत है, ए सत्य है, आर गलत, यानी B, B is the right answer. 19 का आंसर है बी। अब आते हैं 20 पर, 20वें क्वेश्चन पर आते हैं हम लोग, 20वें क्वेश्चन पर हम लोग आएंगे, ट्वेंटियथ क्वेश्चन पर आते हैं, 19 में भी, और 20वें क्वेश्चन पर हम लोग आते हैं। 20वां क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। अब क्या है क्वेश्चन 20वां, 20वां क्वेश्चन किससे संबंधित है भाई? 20वां क्वेश्चन है रोस्कोमोस के चंद्रमा पर लूना 15 मिशन का उद्देश्य चंद्रमा तक पहुंच, पहुंच की गारंटी सुनिश्चित करना, रूस और चीन मिलकर के। अब 20वें क्वेश्चन का आंसर आप लोग देख लीजिएगा। 20वें क्वेश्चन का आंसर आप लोगों के सामने अभी आपको हम देते हैं। अब 20वें क्वेश्चन का आंसर है ए, यानी ए और ए और बी आर दोनों सत्य है, कथन कारण दोनों सत्य हैं, किंतु आर सही की व्याख्या नहीं करता है, यानी B is the right answer twenty का। और 21 पर आ जाइए आप लोग, कह रहा है y का x परसेंट y परसेंट के बराबर है, y का x परसेंट y परसेंट के x के बराबर, यानी 21 का है आंसर ए। ये मैथ से संबंधित क्वेश्चन है, इसका आंसर ए है। कह रहे हैं सीएन सर पेपर तो जो भी कह लीजिए आप लोग, हाँ पेपर जो भी है, प्रतिभा जी, शरद पांडे जी, जो भी है शरद पांडे जी, देखते जाइए। अब हम कुछ नहीं कर सकते उन चीजों में, जो हम जानते हैं वो बता सकते हैं और मेरिट भी बताएंगे और आगे जो कुछ वैकेंसी आने वाली जो एग्जाम है उनके बारे में बताएंगे। बाकी कुछ प्रशासनिक चीजें हैं जिनके बारे में हम नहीं बता पाएंगे। आगे बढ़ते हैं हम लोग।
और फिर आते हैं हम लोग बाईसवें क्वेश्चन की तरफ। बाईसवां क्वेश्चन आपका, बाईसवां क्वेश्चन आपका ये है, बाईसवां क्वेश्चन कह रहा है कि सर्दी के मौसम में, ये वाला बाईसवां क्वेश्चन, तो नाम सुन लीजिए, जिनको अगर दिख नहीं रहा है तो वो नाम भी पढ़ सकते हैं, ऐसे भी पढ़ सकते हैं, मैं पढ़ रहा हूं, बोल सक, समझ सकते हैं। सर्दी के मौसम में भारत का अधिकांश भाग शुष्क रहता है। शीत ऋतु के दौरान देश के अधिकांश भाग उत्तर पूर्वी व्यापारिक हवाओं के प्रभाव में रहते हैं। और बाईसवें क्वेश्चन का ए है आंसर, यानी ए और आर, ये आपका, ये जो है आपका दोनों सत्य है, कथन कारण दोनों सत्य है, सही व्याख्या भी करता है, यानी बाईसवें का आंसर है ए। आगे बढ़ते हैं, आपकी बातों पर आते हैं। सब हिंदी का पेपर आ गया था सबके व्हाट्सएप पर, एक बजे कह रहे हैं, जो भी है <clears throat> भैया मैं कुछ नहीं जानता हूं, मैं सिर्फ इतना कह रहा हूं कि आप लोग इसको पढ़िए। करंट अफेयर्स बहुत क्वेश्चन आपके जो है विश्वास श्रीवास्तव जी पढ़ाए हुए मिले थे सर, लिख रहे हैं आप, बहुत बहुत धन्यवाद। और 96 वाली जो टेस्ट सीरीज थी उसमें से कई लोगों ने बताया बहुत सारे क्वेश्चन आए, करंट अफेयर्स की बहुत सारे क्वेश्चन आए, इसीलिए हम लोग तुरंत अभी पीसीएस 2024 का जो टेस्ट सीरीज चली रहा है, इलाहाबाद हाई कोर्ट की टेस्ट सीरीज कल से ही लॉन्च हो रही है, कल से आप लोग देखना शुरू कर दीजिए उसको। और मेंस का तो पीसीएस उसका आरओ मेंस तो मैं कराऊंगा ही, बाकी क्या हुआ कैसे हुआ मैं नहीं जानता, जो है <clears throat> मैं कुछ नहीं बता सकता पेपर आउट के बारे में भाई, I don't know about paper out and all. चलिए तेईसवां नंबर क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। तेईसवें नंबर क्वेश्चन पर हम लोग आते हैं और देखते हैं उसको। तेईसवें नंबर क्वेश्चन पर हम लोग आकर देखते हैं कि कैसे है ये। ये सिंपल क्वेश्चन जो आप लोग जानते हैं अच्छे से, भरतनाट्यम, तमिलनाडु, कुचिपुड़ी जो है ये कौन कौन सा क्या है इसमें सही उत्तर चुनिए, कौन कौन सा मेल है इसमें। कथक उत्तर प्रदेश, ये सब तो आप लोग जानते हैं। This was an very easy question, ये बहुत ही इजी क्वेश्चन था, तो कोई इसमें घबराने की जैसी बात नहीं है, आप लोगों ने कर ही लिया होगा। चौबीसवें क्वेश्चन था, हाँ ए, ए में ही मिलान कर दिया, भरतनाट्यम तमिलनाडु, और जो है और ये बी में थ्री यानी कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश, सी में फोर, सी में फोर यानी सत्रिया असम और Kathak Uttar Pradesh. A is the right answer, तेईसवें का आंसर ए है। फिर आगे हम लोग चलते हैं <clears throat> फिर चौबीसवें क्वेश्चन की तरफ। चौबीसवां क्वेश्चन क्या कह रहा है, ये चरकुला नृत्य के बारे में उत्तर प्रदेश के अवध क्षेत्र में बिल्कुल गलत है भैया, अवध क्षेत्र में चरकुला नहीं होता। अब यानी दूसरा सही है। इस नृत्य में महिलाएं पर्दा ढके अपने सिर पर बहुत गोलाकार लकड़ी के पिरामिडों को संतुलित करती हैं, यानी D is the right answer, only two is the right answer. A नहीं सही है, बी जो बी सही है। कट ऑफ के बारे में बात कर रहे हैं, इलाहाबाद हाई कोर्ट के बारे में बात करेंगे, आरओ मेंस के बारे में बात करेंगे, पीसीएस प्री के बारे में बात करेंगे। आप लोग थोड़ा सा बस धैर्य बनाए रखिए, बस चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है। नमस्कार, नमस्कार सबको नमस्कार। चलिए फिर आगे हम लोग बढ़ते हैं और आगे हम लोग बात करते हैं और जो है एक सेकंड के लिए हिंदी वाले सर फोन कर रहे हैं। हाँ अंकित जी ठीक है, thank you thank you thank you.
Thank you thank you thank you thank you Kuldeep से बोल दिए लगा दे। चलिए हम लोग आते हैं जो है पच्चीसवें क्वेश्चन पर। पच्चीसवां क्वेश्चन क्या कह रहा था? यदि किसी वर्ष में 25 अक्टूबर को गुरुवार है तो उस महीने सोमवार की संख्या होगी पांच। उस महीने सोमवार हो जाएंगे पांच भैया, यानी C is the right answer. C right answer है आपका, सी राइट आंसर है। कटाप पर जा रहे हैं, चर्चा कर रहे हैं, रुक जाओ भाई कृष्णा यादव, कटाप पर चर्चा कर रहे हैं हम लोग। अब आते हैं छब्बीसवें नंबर क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर 26, 26 कहां चला गया भाई, नीचे रह गया। 26 भी चर्चा करनी होगी। क्वेश्चन नंबर 26 पर हम लोग चर्चा करेंगे। आगे बात तभी बढ़ेगी जब 26 नंबर क्वेश्चन हिमालय के क्या है। 26वां नंबर क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 26 आपका कह रहा है हिमालय के उत्तरी ढलानों पर दक्षिणी ढलानों की तुलना में अधिक घना वनस्पति आवरण है। बिल्कुल गलत है भाई। हिमालय के दक्षिणी ढलानों पर उत्तरी ढलानों की तुलना में अधिक वर्षा होती है। आर सही है, कथन कारण सही है, कथन गलत है। यानी कि आपका जो है ए असत्य है और बी सत्य है, यानी B is the right answer, B is the right answer, इसका आंसर है बी। ये 26 नंबर का क्वेश्चन है और इसका आंसर मेरे हिसाब से बी होना चाहिए, बिल्कुल सही है, लिखा भी है मैंने। आगे बढ़ते हैं हम लोग, अब आते हैं 27 नंबर क्वेश्चन पर। मिलाते जाइए, बाद में ये मत कहिएगा कि मिला नहीं पाए थे, सब गड़बड़ हो गया। मिलाने का पूरा यहां अवसर आपको दिया जा रहा है, आप मिला लीजिए, फिर बाद में ये ना कहिएगा और फिर बताइएगा आपकी मेरिट कितनी गई, आप कितना क्वेश्चन कर पाए। आप मिला लीजिए, सबसे पहले सबसे पहले मिला लीजिएगा, फिर बताइएगा कि क्या हुआ कैसे। मेरा पेपर छूट गया, प्रियंका गुप्ता करिए, बहुत दुखद बात है, मुझे पेपर बहुत लेंथी लगा। बिल्कुल पेपर तो कुछ लेंथी था ही भाई, आ रहे हैं, क्या बताएं, आप लोगों ने कह रहे, कोई कह रहा छूट गया तो दुख होता है। सत्ताईसवां नंबर, संवाद कौमुदी एक बंगाली साप्ताहिक सम्राट राजा राममोहन राय के संपादक राजा राममोहन राय थे। विधवा जलाने की प्रथा का निंदा करते उन्होंने लेख में प्रकाशित किए थे। सत्ताईसवें नंबर पर आपका क्वेश्चन है, दोनों सत्य हैं और सही व्याख्या भी है भाई, यानी A is the right answer, A right answer. 28 number पे आ जाइए। 28 नंबर क्वेश्चन आपका कह रहा है सी, जिसमें कह रहा है फुतुह उस सलातिन और जो है फिरोज शाह तुगलक, फुतुह फिरोज शाही, ये सब चीजें लिखी इनमें सी, यानी कह रहा है ए में टू फुतुह जो है इसका आंसर है सी 28 में फुतुह ए सता सलातिन, इसका मतलब अब्दुल मलिक इसामी ये हैं। और नंबर बी पर वन फुतु ए फुतुहात ए फिरोज शाही, फिरोज शाह तुगलक की है। और तारीख है फिरोज शाही सी में फोर जियाउद्दीन बर्नी और खजैन उल फुतुह यानी डी में थ्री अमीर खुसरो, यानी C is the right answer, C is the right answer, C right answer है इस क्वेश्चन का, आप लोग देख लीजिएगा, सी इसका आंसर है। फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, फिर देखा जाएगा कि कौन सा है। 28 पर आते हैं हम लोग, 28 हो गया, 29 क्वेश्चन पर आते हैं हम लोग, 29 पर आते हैं। 29 पर आके इसको देखते हैं कि क्या है भाई। 29 और 30 क्वेश्चन, चलिए 29 और 30 क्वेश्चन के बारे में हम लोग जानकारी लेते हैं, फिर देखते हैं क्या है। थोड़ा सा धैर्य बनाए रखिएगा, भागेंगे तो गड़बड़ा जाएगा। ये बात आपकी सही है कि थके हैं आप लोग। 29, 29 एक रीजनिंग वाला क्वेश्चन है। 29 क्वेश्चन कह रहा है, बंद शीशे की खिड़कियों एवं दरवाजों वाली कार में यात्रा करते समय व्यक्ति आकाशीय बिजली के आघात से सुरक्षित रहते हैं। बिल्कुल सही बात है। एक ये तो सही है, कथन तो सही है। एक बंद कार के अंतर्गत खाली खाली एक बंद कार अंदर से खाली चालक की तरह व्यवहार करती है। अंदर से खाली चालक आता आवेश कार के अंदर प्रवेश नहीं कर पाते हैं। एक बंद कार अंदर से खाली चालक की तरह व्यवहार करती है तथा आवेश, बिल्कुल सही है ये भी, क्योंकि चालक की तरह जो है वनली लिखा तो गड़बड़ हो जाता है। Actually close car behave like a hollow conductor, so बिल्कुल सही है। So charges can not enter inside, बिल्कुल सही है, दोनों सत्य हैं और सही व्याख्या भी करता है, ये सही है। फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं और आते हैं हम लोग 30वें नंबर की तरफ। यूरोप में राइन नदी के संदर्भ में लिखित में कौन सा सही है? यूरोप में राइन नदी के बारे में शैलेश शुक्ला जी पेपर संदिग्ध है, देखा जाएगा, देखा जाएगा भाई। पीसीएस एक महीने के लिए क्या करें? प्रिंस यादव टेस्ट सीरीज चल रही है हमारी और जबरदस्त, जैसे 99 वाली ने धमाल मचा दिया, इतने सारे लोग, इतने सारे क्वेश्चन आए डायरेक्टली, उसमें से भी आएंगे। और आरओ मेंस की करना है तो हम कर ही रहे हैं। पीसीएस, पीसीएस के लिए ओनली टेस्ट सीरीज से काम हो जाएगा, वो हमारे यहाँ चल रही है। आरओ का मेंस का क्लास 15 तारीख से चलेगा, तो एक दो दिन आप लोग रेस्ट कर लीजिए, ठीक है। आगे चलते हैं, आकाश राणा, विमल कुमार, जो लोग भी कह रहे हैं आप लोग सब देखेंगे आपका जवाब। और आते हैं 30 नंबर क्वेश्चन पर। 30वां नंबर क्वेश्चन है, राइन नदी उत्तरी जर्मनी की औद्योगिक गतिविधियों के लिए महत्वपूर्ण भाग है, मार्ग है, बिल्कुल सही बात है। और दूसरा है रॉटरडम बंदरगाह राइन नदी के मुहाने पर स्थित, दोनों सही है। C C the right answer, यानी दोनों सही है। यूरोप में राइन नदी वाले में दोनों सही है, इसका आंसर सी है, दोनों सही है, मिला लीजिए इसको। आगे बढ़ते हैं हम लोग और आगे बढ़ते हुए हम लोग 31 क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। अब थोड़ा क्वेश्चन का लेवल थोड़ा सा डाउन होता है, जैसे जैसे आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन का लेवल थोड़ा सा डाउन होता है, क्वेश्चन का लेवल थोड़ा सा डाउन होता है। शुरुआत में जबरदस्त क्वेश्चन थे, अब आते हैं हम लोग सीधे इजी क्वेश्चन आ गए, आगे आगे क्वेश्चन आ गए आप लोगों के इजी। इजी मतलब क्या होता है?
चलो जो भी हुआ है भाई, एग्जाम करने में बहुत छूट गया, अब क्या होगा। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। आगे कहां पहुंच गए हम लोग, अब तीस क्वेश्चन हो गया, राइन नदी वाले में दोनों सही था। अब इकतीसवें क्वेश्चन पर हम लोग आगे थर्टी वन पर, और इसमें रुद्रमा के संदर्भ में कथनों विचार, रुद्रमा वारंगल के काकतीय वंश की चौथी स्वतंत्र शासक थी, ठीक है, एक सही है, फिर नंबर बिल्कुल सही है। दूसरा कह रहा है उसने दक्षिण तमिलनाडु के पांड्य उड़ीसा के पूर्वी गंग शासक में शासकों को पराजित किया, ये सही नहीं है। Only A is the right answer, यानी ए इसका सही है इकतीस का। अब, अब आते हैं बत्तीस पर। पहला केंद्र किसी विश्वविद्यालय, कई मैंने क्रॉस क्वेश्चन किया था आप लोगों से, मैंने जो है क्रॉस क्वेश्चन किया था कब, जब हम लोग करंट अफेयर पढ़ा रहे थे उसी समय हमने क्रॉस क्वेश्चन किया था, क्रॉस क्वेश्चन आप लोगों से किया था, तो इसमें यह बात आई थी। पहला पहला कृषि विश्वविद्यालय पंतनगर उत्तराखंड में 1960 में हुआ था। 1901 और 5 के दौरान कानपुर, पुणे, सबौर, नागपुर, लायलपुर, कोयम्बटूर में छह कृषि विश्वविद्यालय स्थापित किए गए। यानी आप लोग आ गए हम कितने क्वेश्चन पर, बत्तीस नंबर क्वेश्चन पर, दोनों सही हैं, दोनों सही हैं। उन्नीस सौ एक और पांच के दौरान कानपुर, पुणे, सबौर, नागपुर, लायलपुर, कोयम्बटूर में छह कृषि विश्वविद्यालय स्थापित किए गए थे, ये भी सही है, यानी दोनों सही हैं आपके। अब आगे बढ़ते हैं तैंतीस नंबर पर, छठी अनुसूची में किन राज्यों, असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम, कितनी बार हमने एकदम कई बार रिपीट किया था भाई, असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम, असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम, ठीक है, यही सही है, यानी D is the right answer. और हम लोग अब आगे चलें तो बात बनेगी, आगे बात करते हैं चौंतीस और पैंतीस नंबर क्वेश्चन की बात करते हैं। यहाँ पर चौंतीसवां और पैंतीसवां क्वेश्चन पर बात करते हैं हम लोग। हो सकता है आप लोगों को थोड़ा जल्दी हो, आप लोग सोच रहे होंगे कि थोड़ा जल्दी जल्दी हो जाए तो ठीक है, क्योंकि थक के आए हैं, लेकिन मिलाना तो पड़ेगा ही, जब तक मिलाएंगे नहीं बेचैनी रहेगी आप लोगों को, या और आंसर की एक दिन में तो आने वाली नहीं, दो चार दिन तब तक आप बेचैनी रहेगी, इसलिए मैंने सोचा करा देता हूं आप लोगों को, आपकी बेचैनी कम हो जाए थोड़ी सी। और आ जाइए आप कहां पर, हम लोग क्वेश्चन नंबर आते हैं थर्टी थ्री, ये तो हो ही गया थर्टी थ्री में डी, असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम, छठी अनुसूची वाली बात जो आई थी आपकी। अब आते हैं हम लोग चौंतीस नंबर क्वेश्चन पर, चौंतीस पर आते हैं, चीन, जापान, कोरिया और भारत, एशियाई खेल में मेडल की बात हो रही है। हांगझाओ एशियाई खेल, एशियन खेल में मैंने आपको क्रम रटवाते रटवाते कई बार रटवाया था, क्रम याद कर लीजिए, भारत का पदक याद कर लीजिए, काम हो जाएगा। और भारत देखते ही डी में टू चले जाओ भाई, डी में सोचना ही नहीं, डी में जैसे टू गए एक सौ सात मिला और काम बन गया भारत, और आंसर हो गया आपका डी, काम खत्म। चाइना नंबर वन, सबसे ज्यादा नंबर वन चाइना को कर दो, काम वो भी खत्म, चलो लो हो गया।
तो हो गया यहां पर आपका जो है सब हो गया काम, अपने आप पकड़ में आ गया, D is the right answer. फिर आगे बढ़ते हैं हम लोग, और अब हम लोग बढ़ते हैं कहां पर, पैंतीसवें क्वेश्चन की तरफ। पैंतीसवां जो है आप लोग देख लिया जाए, बिना पैंतीसवां क्वेश्चन देखे काम नहीं बनेगा। Thirty fifth number question, thirty five number question हम लोग देखते हैं। और ये देखिए यहाँ पर थर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन और थर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन ये बहुत आसान है, आप सभी लोग जानते हैं, कौन नहीं जानता थर्टी फाइव नंबर वाले क्वेश्चन को, सब लोग जानते हैं भाई, सभी लोग जानते हैं, कौन नहीं जानता थर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन क्या था। ये देखिए, vitamin C scurvy, vitamin B one beri beri, vitamin A रतौंधी, मिला लीजिए क्या दिक्कत है इसमें, और मिलाने से बी यानी आंसर इज बी आपका। ए में फोर, विटामिन सी स्कर्वी और फॉलिक एसिड जो है वो आपके कहां पर आ गया, बी में थ्री, रक्ताल्पता, फोलिक एसिड कम होता है तो खून की कमी, सी में वन, विटामिन ए रतौंधी, यानी इसका बी आंसर है। हम लोग चलते हैं छत्तीसवें क्वेश्चन की तरफ। छत्तीसवां क्वेश्चन आगे करते हैं और छत्तीसवें क्वेश्चन को हम लोग जो है, छत्तीसवें क्वेश्चन को हम लोग थोड़ा सा इसको बड़ा कर लिया जाए, नहीं तो देखने में दिक्कत होती है। ये छत्तीसवां नंबर का क्वेश्चन यहां पर आ जाइए भाई, बहुत मत भागिए, यहां पर आ जाइए। छत्तीस नंबर क्वेश्चन भाग रहा है, ऐसे ही भागता है एग्जाम में, जैसे यहां पर भाग रहा है वैसे वहां भी भागने की कोशिश ये करता है। जीएस अस्सी, हिंदी साठ, आयुष गांधी, आयुष गांधी कंफर्म। मेरिट के बारे में आपको बहुत क्लियर बता दूं, साबिया जी सिवाय और हंड्रेड सिवाय कटाप लग रहा है सर, हंड्रेड नंबर जाएगी, पेपर हार्ड था, ऐसा नहीं है, पेपर हार्ड था जरूर मानता हूं, लेकिन कटाप कभी सौ नहीं जाने वाली। कटाप आप जो है कुछ भी कर लीजिए, कुछ भी कर लीजिए, मेरे अनुसार कटाप 122 के नीचे नहीं जाएगी। कटाप जो है 122 के नीचे नहीं जाएगी। कटाफ 122 तक, हिंदी और जीएस मिला दो तो 122 कटाफ मिनिमम होना चाहिए, इससे नीचे जाने का चांस नहीं है। कटाफ की बात सुन लीजिए ध्यान से, बहुत कटाफ कटाफ बड़ी देर से चिल्ला रहे हैं सब लोग, मैंने सोचा बता ही दूं। आप 120 22 मान सकते हैं, मिनिमम 120 कर सकते हैं, अधिक इससे नहीं। वो इसको हम इस तरह कहें, अगर इस तरह कहें कटाफ के बारे में 122 प्लस माइनस टू तो ज्यादा अच्छा रहेगा, 122 प्लस माइनस दो यानी दो ज्यादा दो कम हो सकता है, इससे ज्यादा कुछ नहीं होने वाला है, बिल्कुल इससे ज्यादा कुछ नहीं होने वाला है। 122 के नीचे तो जाने की मुझे उम्मीद कुछ नहीं है। कैटेगरी वाइज पांच पांच नंबर, चार नंबर, पांच नंबर, आठ नंबर, दस नंबर, इतना आप अप डाउन कर लीजिए, इतना आप अप डाउन कर सकते हैं, लेकिन किसी कीमत पर जो है 122 के नीचे कट ऑफ नहीं जाएगी। ले, लिख लीजिए, नोट कर लीजिए, फिर बताते हैं।
बता दे रहे हैं 122 के नीचे कट ऑफ नहीं जाएगी। और जिन लोगों का मान लीजिए किसी कारण बस पेपर खराब हुआ है वो नोट कर ले, उनके लिए सामने इलाहाबाद हाई कोर्ट है, उनके लिए एलटी है, उनके लिए जीआईसी का है, उनके लिए जो है तमाम ऑप्शन है, पीसीएस सामने है, बहुत सारी चीजें हैं। कैटेगरी वाइज थोड़ा सा पांच पांच आठ आठ नंबर कम कर लीजिए बस। और जो है उसके आरओ का, इसी आरओ का मेंस पंद्रह तारीख से क्लास मैं स्वयं लूंगा, स्टार्ट हो रहा है, आप लोग आज से ही आगे एडमिशन कर सकते हैं। और रही बात उसकी जो है पीसीएस की, तो उसके लिए टेस्ट सीरीज चल रही है, आप लोग उसको ज्वाइन कर सकते हैं। और इलाहाबाद हाई कोर्ट का 18 तारीख से नया बैच आज से ही प्रारंभ, मतलब आप बैच ले सकते हैं, 18 से प्रारंभ हो रहा है इलाहाबाद हाई कोर्ट का। और एलटीजीआईसी बाद में स्टार्ट करेंगे, अभी नहीं। 122 नंबर से कटाव नीचे नहीं जाएगा, इससे नीचे जाने की कोई उम्मीद नहीं है। कोई जाने 122 से प्लस ही हो के नीचे जाने की उम्मीद हमें नहीं लगती। 122 के आसपास आपका कट ऑफ रहेगा, इससे कम नहीं रहेगा, नोट कर लीजिए। 122 प्लस माइनस टू बस यही होगा। और बहुत उम्मीद मत पालिए, बहुत कठिन नहीं था, कठिन तो था, शुरुआत के कुछ क्वेश्चन कठिन लगे, लेकिन बाद में देखा गया तो उतना कठिन नहीं था। जैसे अब आते हैं हम क्वेश्चन नंबर कहां पहुंच गए हम लोग, 36 पर। कह रहा है 36 में क्या कहा जा रहा है कि उत्तर प्रदेश के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। निम्नलिखित कथनों पर आप जो है विचार कीजिए उत्तर प्रदेश के संदर्भ में। संदर्भ में कह रहा है पूर्व प्राथमिक शिक्षा तीन से पांच वर्ष, कतई नहीं भैया, तीन से छह वर्ष होता है। और प्राथमिक शिक्षा की आयु छह से चौदह वर्ष निर्धारित है, बिल्कुल छह से चौदह है, ना कि छह से ग्यारह। तो न ये सही न ये सही, ना तो ए ना बी, यानी C is the right answer, C is the right answer, ना ए ना बी, कुछ नहीं। एपीएस का अपडेट मैं बता रहा हूं, निखिल कुमार आ रहा है। गुड इवनिंग मुदित जी। आईपीएस का रिजल्ट आ रहा है बहुत जल्दी, चिंता मत करिए, एपीएस रिजल्ट बहुत जल्दी आपके सामने होगा, लेकिन अभी जो है थोड़ा सा इंतजार करना पड़ेगा। कितना, आठ दस दिन इंतजार करना पड़ेगा आपको। अब आते हैं सैंतीसवें नंबर क्वेश्चन पर। कह रहा भारत के कोयला खनन, सैंतीसवां नंबर है, सी कोड चल रहा है, सी कोड वाले पेपर का हम लोग डिस्कशन कर रहे हैं, बता दिया हमने निखिल, अब बात मत कट कॉपी कीजिए। सैंतीसवें नंबर पर भारत में कोयला खनन की महत्वपूर्ण घटनाओं पर विचार कीजिए, इन्हीं के काला अनुसार व्यवस्थित कीजिए। रानीगंज में कोयले का प्रथम उत्पादन, कोल इंडिया लिमिटेड की स्थापना, यह कठिन क्वेश्चन था। कोयला खदानों का राष्ट्रीयकरण यह आसान नहीं है, बट इसको जो भी था तो सब तो सही भी नहीं करना था, आसान नहीं है तो ऐसा भी नहीं है कि हमें 140 में 140 करना था। किसने कहा, हम लोग तो कहते ही थे 125 करो, 100 तक सही हो, 25 गलत भी हो जाएगा तो भी कोई फर्क नहीं पड़ता।
तो जो है कठिन क्वेश्चन था, मानता हूं इसको, लेकिन इसका आंसर डी है, जिसने लगाया होगा डी, यानी सबसे पहले एक है रानीगंज में कोयले का प्रथम उत्पादन, उसके बाद आता है राष्ट्रीय कोयला विकास निगम NCDC, national coal development corporation की स्थापना, यानी फोर, पहले वन, फिर आएगा फोर, उसके बाद आएगा थ्री, कोयला खदानों का राष्ट्रीयकरण, फिर आएगा टू, यानी कोल इंडिया लिमिटेड की स्थापना, यानी टू। ये रहा इसका, यानी D is the right answer. अब अड़तीसवें नंबर क्वेश्चन पर हम लोग चलते हैं। इलाहाबाद हाई कोर्ट की वैकेंसी पंद्रह के बाद आई, आपने कहा था सर जी, बिल्कुल आएगी। इलाहाबाद हाई कोर्ट वैकेंसी की तैयारी चल रही है और टेस्ट सीरीज कल से इलाहाबाद हाई कोर्ट की हमारे ऐप पर देख सकते हैं, सिंप्लीफाई UPPSC पर देख सकते हैं। और जिनको ऐप का लिंक ना पता हो, six three nine two zero eight two six one five पर आप व्हाट्सएप कर सकते हैं या seven four five eight zero four one seven double two पर व्हाट्सएप या कॉल कर सकते हैं। आगे बढ़िए, नहीं तो सब लोग कहेंगे कि पहले अपना बता, किसी ने पूछा तो इसलिए बता दिया। यानी 12 तारीख कल से ही इलाहाबाद हाई कोर्ट की टेस्ट सीरीज स्टार्ट हो गई है। 15 तारीख से को यहां से बैच चलेगा, वो अठारह से, अठारह से बैच चलेगा, पंद्रह से आरओ मेंस चलेगा, अठारह से जो है इसका इलाहाबाद हाई कोर्ट का चलेगा। अब आते हैं अड़तीसवें नंबर क्वेश्चन पर। अड़तीस नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है वो देख लीजिए आप। अड़तीसवें नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, थोड़ा सा मिटा हुआ है, घबराइए नहीं, पढ़ के बता देते हैं। अड़तीसवां नंबर क्वेश्चन को हम पढ़ देते हैं, आप लोग देखिए, इसमें नहीं दिख रहा होगा, घबराना नहीं। कह रहा है विश्वतीय बायोम सबसे घना एवं सर्वाधिक जैवभार वाला वन बायोम है। विश्वतीय बायोम सबसे घना सर्वाधिक जैवभार वाला बायोम है, बिल्कुल सही बात है। विषुवत रेखा के आसपास बारिश ज्यादा होती है, जहां वर्षा ज्यादा होगी वहां बायोम ज्यादा होगा, ये बहुत नेचुरल सी बात है, इसमें कोई नई बात तो है नहीं। तो A is the right answer, sorry सबसे जैवभार, एक मिनट रुकना पड़ेगा, रुकना पड़ेगा इस क्वेश्चन में, एक क्वेश्चन रुकना पड़ेगा, रुकिए रुकिए। आर से विश्वतीय वन क्षेत्र में वर्ष भर वर्षा एवं जल उच्च तापमान होता है, ये बात तो सही है, ये बात तो सही है, ये ये पहला वाला इसका आंसर सही है, ए असत्य किंतु आर सत्य है। विश्वतीय वन क्षेत्र में वर्ष भर जल एवं उच्च तापमान होता है, ये सही है, लेकिन ये वाला जो है सही नहीं है, जैसा किसी ने मुझे इसमें आंसर जो है बताया, अभी बात हुई थी। तो अड़तीसवें क्वेश्चन में ए इसका सही आंसर है, ए इसका सही आंसर आप लोग देख लीजिएगा। मैंने ब्लू पेन से ओएमआर भरा, संजू वर्मा, कोई समस्या नहीं होगी, कोई समस्या नहीं है। कटाव के बारे में अभय मैंने अभी अभी बताया, कटाव 122 प्लस माइनस टू हो सकती है, इससे नीचे तो नहीं जाएगी भाई, इससे नीचे कोई उम्मीद नहीं है। विमल कुमार, एपीएस की कटाव 95 से 92 तक बस मैक्सिमम एपीएस की। अब आते हैं 39 पर, 39 नंबर क्वेश्चन पर आ जाएं तब आप लोग आप लोग इसको देख लीजिएगा।
39 नंबर क्वेश्चन पर हम लोग आते हैं और इसको पहले मिटा देते हैं, तब बात बनेगी, नहीं तो कुछ दिख ही नहीं रहा होगा आप लोगों को। और हम लोग आते हैं 39 नंबर क्वेश्चन पर। 39 नंबर क्वेश्चन क्या है, कह रहा है बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय के संदर्भ में लिखित कथनों पर विचार। वो कलकत्ता विश्वविद्यालय के प्रथम स्नातक थे, सीताराम उनकी अंतिम उपन्यास था। तो 39 में आपका कह रहा है ए और बी दोनों, यानी कलकत्ता विश्वविद्यालय के प्रथम स्नातक थे बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय, ये भी सही है। और उनका सीताराम उनका अंतिम उपन्यास था, ये भी सही है। यानी 39 में दोनों दोनों ए एंड बी, और इसका जो है ए ए ऑप्शन सही है, यानी दोनों कथन सही हैं। अब आगे हम लोग बढ़ते हैं चालीसवें नंबर पर। अगर आप लोग जो है कटाव से सहमत हैं या नहीं मुझे नहीं पता, बट होगा यही जो मैं कह रहा हूं। और जिनको मेंस की तैयारी, जिनका इस इसके आसपास से ऊपर जा रहा है, मेंस की तैयारी हमारे साथ पंद्रह तारीख से स्टार्ट कर दीजिए, अभी से एडमिशन ले सकते हैं इस पर नंबर पर कॉल करके। और जो लोग जो है आ, अगर मान लीजिए किसी कारण बस दुर्भाग्य बस खराब हुआ है पेपर, तो इलाहाबाद हाई कोर्ट का जो है कल से टेस्ट सीरीज और पंद्रह अट्ठारह से बैच कर सकते हैं। आगे हम लोग बढ़ते हैं तो बात बनेगी, जब तक नहीं आगे बढ़ेंगे बात नहीं बनेगी। और यहाँ पर हम लोग आते हैं, ले आते हैं क्वेश्चन को, और क्वेश्चन को ले आया जाए यहाँ पर, और यहाँ पर आ जाइए आप भाई, यहाँ पर आप लोग आएंगे कहाँ, चालीसवें क्वेश्चन पर। यानी चालीसवां क्वेश्चन आपका क्या कह रहा है, निम्नलिखित घटनाओं पर विचार कीजिए, उनको नीचे दिए गए कूट के अनुसार। बैंकों के राष्ट्रीयकरण का प्रथम चरण, और इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग सबको पता है कि इस क्वेश्चन का आंसर है सी। सी में क्या मतलब, सी का मतलब ये हुआ आपका, सी का मतलब ये हुआ आपका कि वन बैंकों के राष्ट्रीयकरण का प्रथम चरण 1969 आप सभी लोग जानते हैं, नाबार्ड की स्थापना 1982 आप लोग जानते हैं, और यहीं से क्वेश्चन को पकड़ सकते हैं, वन एंड फोर से पकड़ सकते हैं, C is the right answer. बात समझ में आई। क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों की स्थापना 1975 आप सभी जानते हैं, वन नाइन सेवन फाइव। बैंकों के राष्ट्रीय चरण का दूसरा चरण नाइन सेवन टू, तो सीधे सीधे वन थ्री टू यही है सही, C is the right answer. अब लोग आते हैं इकतालीस पर, पिन का क्या मतलब है, permanent identification, B is the right answer, इसका आंसर है बी, बी आंसर है। इलाहाबाद हाई कोर्ट की एलिजिबिलिटी ट्रिपल सी होना चाहिए along with graduation in any stream, graduation किसी स्ट्रीम में, कल से ही टेस्ट सीरीज है हमारे सिंप्लीफाई UPPSC पर, ठीक है। Graduation in any stream along with triple C या एक साल का जो डिप्लोमा होता है कंप्यूटर का बस, या उससे ऊपर की कोई डिग्री हो। बयालीस नंबर पर आ जाते हैं हम लोग। बयालीस नंबर पर क्या कह रहा है, निम्नलिखित किस संगठन ने वर्ष 2023 में वाराणसी को अपने पहली पर्यटन सांस्कृतिक राजधानी घोषित की? एससीओ ने की, शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन ऑर्गेनाइजेशन, यानी A is the right answer, इसका आंसर ए। किस संगठन ने 2023 में भारत पहली अपनी पर्यटन सांस्कृतिक राजधानी घोषित की? शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन, यही इसका सही आंसर है।
इसका सही आंसर यही है। फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं 43 नंबर क्वेश्चन पर। 43 नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है भाई, इसको भी देख लिया जाए, नहीं तो काम गड़बड़ा जाएगा। 43 कह रहा है, 43 नंबर का क्वेश्चन आपका क्या कह रहा है वो देखिए। 43 नंबर का क्वेश्चन आपका कह रहा है कि भारत में लवणीय मिट्टी यानी सलाइन जो सॉइल है फसलों के लिए उपयुक्त नहीं है। दुनिया जानती है उपयुक्त नहीं है। कहां से लवणीय मिट्टी कहां से उपयुक्त होती है? बिल्कुल उपयुक्त नहीं होती है, उपयुक्त नहीं होती है। ओके, फिर आगे हम लोग चलते हैं कहां पर, फिर <clears throat> अब फिर दूसरा है लवणीय मिट्टी में नमक की मात्रा अधिक होती है, जिसका मुख्य कारण शुष्क जलवायु और खराब जल निकासी है। अब इतना सरल क्वेश्चन है, बिल्कुल सही है। लवणीय मिट्टी यानी सलाइन सॉइल कभी भी उपयुक्त नहीं होती है, दुनिया जानती है। और इसमें नमक की मात्रा अधिक होने के कारण शुष्क जलवायु और खराब जल निकासी के कारण यही कारण होता है। यानी ए एंड डी आर दोनों सत्य हैं और आर ए की सही व्याख्या करता है। D is the right answer, D इसका सही आंसर है। सभी लोग इसको देख लीजिए, इसका आंसर डी है। आज जी के क्वेश्चन ब्लू पेन से कर दिए, कोई फर्क नहीं पड़ता मिस्टर सुमित, ब्लू पेन से करना कोई गुनाह नहीं है, ब्लू पेन से करिए कोई फर्क नहीं पड़ता, ब्लू पेन करना बिल्कुल सही है, गलत नहीं है। और जो लोग अभी अभी जुड़े हैं उनको बता दें, ये सी सेक्शन कर रहे हैं, सी वाला कोड नेम सी वाला पेपर यहां हम डिस्कस करा रहे हैं। मेरिट के बारे में फिर कह दे रहे हैं आपको, मेरिट आपकी 122 प्लस माइनस टू ऐसे करीब रहेगी, इससे नीचे जाने की उम्मीद नहीं है। आगे बढ़ते हुए हम लोग आगे बढ़ते हैं, यहां पर चौवालीसवें नंबर क्वेश्चन पर आते हैं। चौवालीसवां नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, बुरहानुल मुल्क, बुरहानुल मुल्क सादत खान के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर कौन सा सही है। अब फिर क्या क्वेश्चन है ये, इसमें अवध के स्वतंत्र राज्य का संस्थापक सादत खान था, बिल्कुल सही है। उन्हें सैयद बंदियों के विरुद्ध षड्यंत्र में भाग लिया था, ये भी सही है। चौवालीसवें में ए और बी दोनों, यानी B is the right answer, B is the right answer, इसका आंसर बी है, बी सही है। आप लोगों को चिंता करने की जरूरत नहीं है। 120 प्लस माइनस दो अगर है तो आप लोग मेंस देंगे, और मेंस देने के लिए आप 15 तारीख से हमारे साथ रह भी सकते हैं, जुड़ भी सकते हैं, नहीं तो कहीं भी जुड़ सकते हैं। अच्छा पढ़िए, स्वयं से पढ़िए, किताब से पढ़िए, कहीं और से पढ़िए, लेकिन 15 तारीख से हम लोग मेंस यहाँ स्टार्ट कर रहे हैं। आगे बढ़ते हैं हम लोग, आगे बढ़ते हैं हम, और अब लोग चलते हैं कहाँ, हम लोग चलते हैं यहाँ पर, हम लोग यहाँ चलते हैं यहाँ 45 नंबर क्वेश्चन, कह रहा है भारत में, ये क्वेश्चन देखिए, भारत में रबी फसलों की खेती मुख्य रूप से पंजाब, हरियाणा, उत्तर पश्चिमी राज्यों में की जाती है। आसान क्वेश्चन है भाई, बहुत कठिन नहीं है, आपको कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए। रबी की फसल तो पंजाब, हरियाणा बिल्कुल पश्चिमी जो राज्यों में की जाती है, क्या दिक्कत है उत्तर पश्चिमी राज्यों में? कारण क्या है? इन राज्यों में रबी फसलों की सफलता सर्दियों के दौरान पश्चिमी पश्चिमी उष्णकटिबंधीय चक्रवातों के कारण होने वाली बारिश पर निर्भर करती है। लेकिन भैया ये इस पर इस पर निर्भर नहीं करती कि चक्रवात आए और बारिश हो उधर से पश्चिमी, ऐसा नहीं है। यानी इसका क्वेश्चन का आंसर आपका हो गया 45 में ए ओनली। 45 में ए का मतलब हो गया आपका ए सत्य आर गलत, यानी C is the right answer. A सत्य है और आर गलत का कारण जो है गलत है। यानी भारत में पश्चिमी राज्यों में जो है उत्तर पश्चिमी राज्यों में है तो रबी की फसल, लेकिन उसका कारण ये नहीं है जो बताया गया है। अब आगे आते हैं छियालीसवें नंबर क्वेश्चन पर। चालीस नंबर का क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, सैंतालीस देखते हैं। नंबर एक यहां पर आ जाइए आप लोग, बिल्कुल परेशान नहीं होना है। और आते हैं हम लोग कहाँ, यहां पर, कहाँ, सैंतालीस नंबर क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं, फिर आगे चलते हैं। सारे क्वेश्चन आप डिस्कस कर लीजिए, उसके बाद में आप अपना मिलाते रहिए। सुमित आज जी के क्वेश्चन ब्लू पेन से कर दिया है, कोई दिक्कत नहीं। अब मत टाइप करो, इतनी बार मत टाइप करो, इरिटेट हो जाते हैं, ठीक है। आप बिल्कुल जो है यहां पर ध्यान दीजिए। रूस के कुजबास क्षेत्र के संदर्भ में खित में से कौन सा कथन सही है? ये कोयला लौह अयस्क में समृद्ध है। नोवासिबिर्स्क इस क्षेत्र का एक महत्वपूर्ण औद्योगिक केंद्र है। अब 46 नंबर क्वेश्चन पर आ जाइए आप, और 46 नंबर आपका क्वेश्चन कहता है ए भार, ये कोयला और लौह अयस्क में समृद्ध क्षेत्र है, यानी 46 नंबर में क्वेश्चन में आपका जो है C is the right answer, यानी ओनली जो है ओनली ये वन इज द राइट, केवल एक सही है, पहला कथन सही है, C is the right answer, C is the right answer. आगे हम लोग चलते हैं और बढ़ते हैं सैंतालीसवें क्वेश्चन की तरफ। अक्टूबर 1940 में गांधी जी ने कुछ चुने हुए लोगों द्वारा सीमित सत्याग्रह का आह्वान किया। यह सत्याग्रह इसलिए सीमित रखा गया ताकि ब्रिटेन के युद्ध के प्रयासों को ठेस पहुंचे। अब भैया जो है ये तो सीधे सीधे गड़बड़ा गया, ठेस पहुंचे, ठेस ना पहुंचे वो चाहते थे, ठेस ना पहुंचे उनके युद्ध प्रयासों को, यानी ये तो गलत हो गया। समझ गए बात को? तो आपका क्वेश्चन सीधा ए सत्य है, आसान क्वेश्चन है ये, ए सत्य है और कथन यानी आर गलत है। यानी गांधी जी ने सीमित सत्याग्रह 1940 में किया था, लेकिन इसलिए नहीं कि उनका युद्ध प्रयासों में ठेस जो है पहुंचे, ठेस ना पहुंचे इसलिए किया था। यानी इसमें केवल एक सही है, ए सत्य है, आर यानी कारण गलत है, और बी इसका इसमें ऑप्शन है, ऑप्शन बी इसका सही आंसर है, option B is the right answer. हम लोग चलते हैं फिर आगे अड़तालीसवें नंबर क्वेश्चन पर हम लोग चलते हैं। अड़तालीस नंबर का क्वेश्चन क्या कह रहा है और वहां पर हम लोग देखते हैं। अड़तालीस नंबर का क्वेश्चन आइए और हम लोग चेक करते हैं। अड़तालीस नंबर क्वेश्चन हम लोग चेक कर लेते हैं, ठीक है। अड़तालीस नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है भाई, वो भी देख लिया जाए। अड़तालीस नंबर का क्वेश्चन कह रहा है, बिपिन चंद्र पाल के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य है? ये ब्रह्म समाजी नेता तथा समाज सुधारक थे, न्यू इंडिया नाम का एक साप्ताहिक पत्रिका प्रकाशित किया था। अब आ जाइए अड़तालीस, ये दोनों सही हैं, यानी ब्रह्म समाजी और ब्रह्म समाज के नेता और समाज सुधारक थे, न्यू इंडिया नाम का साप्ताहिक पत्रिका भी प्रकाशित किया था, यानी ए एंड बी, बी में बी ऑप्शन सही है जिनमें दोनों सही है, बी ऑप्शन में दोनों है, यही दोनों सही है, यानी A and B is the right answer. हाँ बिल्कुल UPPSC एस्पिरेंट जो है कठिन था, निश्चित तौर पर कठिन था, लेकिन जो है कठिन तो था लेकिन इतना कठिन नहीं था कि सब कुछ गड़बड़ा जाएगा। अभी तो मेरिट भी तो लो जा रही है, जहां 130 प्लस जाने की उम्मीद थी 120 के आसपास मेरिट जा रही है। जब 120 जा रही तो किस लिए घबरा रहे हैं, 120 से ज्यादा नहीं जा रही मेरिट ना, तो क्यों परेशान हो रहे हैं। हम लोग आगे बढ़ते हैं और आते हैं पचासवें नंबर क्वेश्चन पर, उनचास पचास और उनचास और पचास के क्वेश्चन पर आते हैं हम लोग। और देख लीजिए उनचास और पचास नंबर का क्वेश्चन हम लोग चेक करते हैं। और ये देखिए आपका भैया उनचास नंबर और पचास नंबर इक्यावन नंबर क्वेश्चन सीधे सीधे देखिए, ये यहां से देखिए, आसान क्वेश्चन है, बहुत नहीं कठिन है भाई। बरौनी, बरौनी कहाँ है कौन नहीं जानता, बोगई गांव कौन नहीं जानता, बीना कौन नहीं जानता, कोयली कौन नहीं जानता, यानी कोयली सीधा गुजरात, बीना आपको मध्य प्रदेश, बोगई गांव असम, बरौनी बिहार। अब इसमें देख लीजिए ए में टू कौन है, ए में टू यही है भाई, ए में टू और बी में वन, ए में टू बी में वन यहां पर है, यानी D is the right answer, D सही आंसर है। इसका आंसर है क्या, डी, डी सही आंसर है। एपीएस के रिजल्ट के बारे में बता दिया राजीव सिंह, दस दिन और इंतजार करो भाई, आपसे पढ़ेंगे कहीं और से नहीं पढ़ेंगे, साबिया कह रही हैं, बहुत बहुत धन्यवाद साबिया जी। मैं किसी को बात नहीं करता, जिसका जहां से मन करे वहां अच्छा लगे। मेंस का हूबहू वही जो सेक्रेटरीट में, जो सचिवालय में, शासन में पत्र चलते हैं वो पढ़ाएंगे, सारी चीजें स्वयं पढ़ाएंगे, और उसके बाद में जिसको जहां से मर्जी अच्छा लगेगा पढ़ेगा ही, तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है। पंद्रह तारीख से कोर्स चल रहा है, चलेगा आरओ मेंस का, इलाहाबाद हाई कोर्ट का कल से टेस्ट सीरीज और अठारह से कोर्स। चलिए, और यूपी पीसीएस का टेस्ट सीरीज तो है ही है, आप जानते।
अब आगे बढ़ते हैं, पचासवां नंबर, ये मैथ वाला क्वेश्चन भैया, इसमें होगा वन। इसको मैंने हल किया बहुत ढंग से, बहुत मजेदार क्वेश्चन था ये। एक मिनट तो परेशान हुआ, अगले मिनट कोई टेंशन नहीं हुई। इसमें वन आएगा, जो ए वाला है ना, A by H plus Y by B, Y by B equal to one वाले में वन आएगा, एक आएगा आंसर, यानी बी ऑप्शन सही है, बी ऑप्शन सही है भाई, इसका बी, बी ऑप्शन सही है। कटाप बता दिया भाई, सबको बारी बारी से बता दिया। और जिसको ज्यादा डाउट हो वो आप क्लास के बाद हमसे इस नंबर पर व्हाट्सएप करके बात कर सकते हैं, six three nine two zero eight two six one five या seven four five eight zero four one seven two पर, वन सेवन डबल टू पर भी बात कर सकते हैं। चलिए आगे आते हैं 51 नंबर क्वेश्चन पर। चलिए बहुत क्वेश्चन जल्दी जल्दी करने की कोशिश करते हैं। 51 नंबर जो है का क्वेश्चन, इसको भी देख लिया जाए क्या है भाई, इसको भी चेक करते हैं। यहां पर आइए, यहां पर आइए, इसको सब पहले मिटाइए, तब बनेगी बात, नहीं तो ये वहीं रह जाता है, हम आगे बढ़ जाते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और नंदिनी कृषक समृद्धि योजना के संदर्भ में बताना है आपको। इक्यावन नंबर का क्वेश्चन, 51 नंबर का क्वेश्चन, नंदिनी कृषक समृद्धि योजना के संदर्भ में आपको बताना है। 51 नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है वो देख लिया जाए भाई। दोनों सही नहीं है भैया। इस योजना में केवल साहिवाल, गिर, थार पारकार, गंगा तीरी प्रजाति की दुधारू गायें सम्मिलित की गई हैं। केवल लगा दिया तो यही गड़बड़ा गया क्वेश्चन, यानी ये भी गलत है। और जो है देखते हैं, एक सेकंड के लिए होल्ड कीजिए। हाँ बताइए, चलिए आप जो है लाइव हूं मैं बात करूंगा। हम्म ठीक है, अब जो है ये भी गलत हो गया। और बावन नंबर पर आ जाइए आप लोग, बावन नंबर पर आ जाइए आप लोग। बावन नंबर पर आपका क्या है, हाँ इक्यावन, इक्यावन नंदिनी कृषक योजना में पहला भी गलत है। लाभार्थी के पास गोपालन का कम से कम एक वर्ष का अनुभव, ये भी गलत है। ना तो एक ना तो दो, यानी A is the right answer, A इसका ऑप्शन सही है, ऑप्शन नंबर ए सही है। ठीक है, ऑप्शन ए सही है। थोड़ा फास्ट चला, हाँ चला रहे हैं भाई, फास्ट करते हैं। चलिए अब आते हैं बावन नंबर पर। बावन नंबर पर बहत्तर यूनिट सही है, B is the right answer. बहत्तर नंबर सेवेंटी टू, बहत्तर यूनिट, बहत्तर यूनिट बिजली खर्च होगी भाई। 200 वाट क्षमता का बल्ब, 15 बल्ब लगा दिए जाएं और भैया 24 घंटे चला दिया जाए तो ये सब मिला के और किलोवाट में बदल दिया जाए तो सब आ जाएगा आपका बहत्तर यूनिट। बहत्तर यूनिट सही है भैया। आगे बढ़ते हैं तिरपन नंबर क्वेश्चन, तिरपन नंबर क्वेश्चन पर आ जाते हैं। आप लोग थके हैं इसलिए चाह रहे हैं जल्दी, बहुत सही बात है, जो थके रहते हैं तो जल्दी चाहेंगे।
हम्म ठीक है ठीक है, अब आगे आते हैं हम लोग तिरपन नंबर पर। तिरपन नंबर क्वेश्चन, तिरपन नंबर क्वेश्चन पर आते हैं और आगे बढ़ जाते हैं। तिरपन नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है? फर्रुख सियर, जहांदार शाह, बहादुर शाह जो है मोहम्मद शाह, उनको काल क्रमानुसार करना है। तिरपन नंबर का आंसर है ए, यानी सबसे पहले थर्ड है बहादुर शाह, थर्ड, उसके बाद में टू जहांदार शाह, फिर आएगा फर्रुख सियर, उसके बाद मोहम्मद शाह। ये भी आसान क्वेश्चन इतिहास का है, हालांकि इतिहास मेरे लिए बहुत कठिन सब्जेक्ट रहा है लेकिन आसान है। ठीक लग कर पीडीएफ डाल देना क्वेश्चन की, ओके बिल्कुल सही है। आगे बढ़ते हैं हम लोग, तिरपन नंबर हो गया, अब चौवन पर आ जाते हैं। चौवन नंबर पर, एक सेकंड भाई जी बताएं, नमस्ते बताएं, मैं अभी लाइव हूं, लाइव हूं, बाद में बात करिए, लाइव बाद में। चलिए फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं और अगले क्वेश्चन की तरफ आते हैं। आगे बात करते हैं हम लोग यहां पर चौवन नंबर पर बात करते हैं और चौवन नंबर का क्वेश्चन का आंसर मेरे पास नहीं है भाई, I am sorry to से, चौवन नंबर का आंसर नहीं है। पचपन पर आते हैं हम लोग, चौवन को भी हम बाद में करा देंगे, एक क्वेश्चन हमारे पास नहीं है फिफ्टी फोर, इसको हम बाद में करा देंगे आपको, ठीक है। अब आगे हैं आते हैं हम लोग, भारत के संविधान की प्रस्तावना में कौन सा कथन सही है? कौन सा कथन इसको नहीं जानता? बी, संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष लोकतांत्रिक गणराज्य की स्थापना, पचपन में बी। आसान क्वेश्चन, हम लोग कहते थे उद्देशिका से क्वेश्चन जरूर आएगा, आ गया, उद्देशिका से क्वेश्चन आएगा ही, आना ही था, ठीक है। <clears throat> ओके, आगे हम लोग बढ़ते हैं, पचपन हो गया, अब आते हैं छप्पन नंबर पर। छप्पन नंबर पर हम लोग आते हैं क्वेश्चन पर, छप्पन नंबर पर आते हैं और है क्या ये देख लीजिए आप, छप्पन नंबर क्वेश्चन, यहां पर 56 नंबर का क्वेश्चन आप लोग के सामने है। पंचायत, पंचायत वाला मामला, इसको सीधा आंसर देख लीजिए, नहीं तो आप पंचायत वाला देख लीजिएगा। 57 में आपको आएगा ओनली जो है 56 हो गया, 56, हाँ 56 पंचायती राज वाले में केवल ए सही है, सॉरी I am fifty six में C is the right answer, यानी पंचायती राज संस्थाओं का चुनाव राज्य चुनाव आयोग के पर्यवेक्षण में होता है, सी सही है। पंचायती राज वाले में सी सही है, सी कितना, सी सही है। पंचायती राज संस्थाओं का चुनाव राज्य चुनाव आयोग के पर्यवेक्षण में होता है। आगे बढ़ते हैं हम लोग, फिर बढ़ते हैं कहां आगे, जल्दी से सत्तावन नंबर क्वेश्चन पर। एक मार्क दुनिया जानती है, हर बार क्वेश्चन रिपीट होता है, कब नहीं आया ये क्वेश्चन, हमेशा रिपीट होता है। और एक मार्क के संबंध में ये इसमें है एक, केवल एक, यानी बी राइट आंसर है, बी आंसर सही है, यानी केवल वन, एक मार्क कृषि उत्पादों की गुणवत्ता है, लेकिन इसका प्रमाणीकरण भारतीय खाद्य निगम द्वारा नहीं किया जाता। ए सत्तावन में, सत्तावन में वन ही वन, यानी बी, बी ऑप्शन सही है, ऑप्शन बी सही है आपका। आगे बढ़ते हैं, हम्म आगे बढ़ते हैं अट्ठावन नंबर क्वेश्चन पर। अट्ठावन नंबर क्वेश्चन कह रहा है बी, ना तो एक ना दो। उत्तर प्रदेश में नौ आर्थिक क्षेत्र, नो। उत्तर प्रदेश में ग्यारह जलवायु क्षेत्र, नो। ना तो एक ना तो दो। अब आगे चलते हैं उनसठ नंबर क्वेश्चन पर। उनसठ नंबर क्वेश्चन आप लोग रुके रहिए, आप लोग बढ़ते हैं हम लोग 59 नंबर क्वेश्चन पर और देखते हैं कि क्या सही है क्या गलत है। 59 नंबर क्वेश्चन पर हम लोग चलते हैं। 59 का आप लोग देखेंगे यहाँ मुरादाबाद कह रहा है तांबे के काम के लिए प्रसिद्ध है। मुरादाबाद आपका यहाँ पर तांबे के काम के लिए प्रसिद्ध है। तांबा है कि पीतल है भाई? ब्रास पीतल के लिए प्रसिद्ध है, यानी यहीं पे हो गया गड़बड़, ठीक है। यानी मुरादाबाद तांबे के काम के लिए नहीं, पीतल के लिए, यानी ए गलत हो गया, सॉरी ये यहां पर हो गया गलत। और बी मुरादाबाद विशेष आर्थिक क्षेत्र उत्तर प्रदेश सरकार का पहला विकसित है, यानी ओनली यहां पर ओनली टू, ये D is the right answer, D इसका सही आंसर है डी। भागिए मत, पता परेशान मत होइए। ओके, अब आगे आते हैं हम लोग साठवें नंबर पर, सिक्सटीएथ नंबर पर। साठवां क्वेश्चन कह रहा है, इसका आंसर है बी साठ, जिसमें है जौनपुर को सिराजे हिंद, जौनपुर सखी काल में शिक्षा के महान केंद्र, इसका बी आंसर है। दोनों सत्य हैं और आ, जो है कथन, कारण कार, कथन की सही व्याख्या करता है। ये बात हो गई आपकी किसकी, साठवें क्वेश्चन की, जिसमें जो है जौनपुर को सिराजे हिंद वाली बात कही गई है, वो वाला क्वेश्चन। अब आगे हम लोग बढ़ते हैं और आते हैं इकसठ नंबर क्वेश्चन पर। इकसठ नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है उस पर हम लोग बात करते हैं। और ये देखिए भैया, अब जो है निम्नलिखित में रॉकेट के सिद्धांत पर, रॉकेट हमेशा संवेग संरक्षण के सिद्धांत पर कार्य करता है, लेकिन चूंकि यहां गति का है तो गति मान लिया जाएगा। संवेग क्या होता है, P is equal to M V, और B में वेलोसिटी है इसलिए गति ले लिया जाएगा, गति का संरक्षण, गति का संरक्षण, C is the right answer. इकसठ में सी आंसर सही है, इकसठ का answer C. Allahabad high court update, update मैं बता रहा हूं कि कल से आप हमारे साथ टेस्ट सीरीज हल करिए। इलाहाबाद हाई कोर्ट की 18 से क्लास चलाएंगे और आरओ मेंस की क्लास, इस आरओ मेंस की क्लास चलेगी कब से, 15 तारीख से। आगे बढ़ते हैं हम लोग, फिर देखा जाए भाई क्या है कहानी। और यहां पर देखते हैं, हाँ अब ये हो गया इकसठ तो देख ही लिया आप लोगों ने, इकसठ वाला तो आप लोगों ने देख ही लिया यहाँ पर, जिसमें गति का संरक्षण की बात करे कहा जा रहा है यहाँ पर। अब आते हैं हम लोग कहाँ, ये इकसठ हो गया सी। बासठ में पंजाब के विलय के संबंध में, यानी बासठवां क्वेश्चन का आंसर है आपका B, B is the right answer. Maharaja Dilip Singh के सभी प्रदेश जो है ब्रिटिश साम्राज्य का हिस्सा बन गए हैं। यही कथन असत्य है, ये कथन असत्य है, यानी यही इसका आंसर है बी। अब आते हैं हम लोग जो है तिरसठ नंबर पर। तिरसठ नंबर क्या है, जो एक बोर्ड पर पांच समांतरली ऊर्ध्वाधर रेखाएं, इसका आंसर है आपका सी, यानी C is the right answer, C is the right answer, इसका आंसर है सी। अब आप लोग हम बढ़ते हैं चौसठ नंबर क्वेश्चन पर। चौसठ नंबर क्वेश्चन पर हम लोग आगे बढ़ें तो ठीक रहेगा। फिर सिक्सटी फोर नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है उस पर बढ़िए हम लोग, और ये रहा आपका यहां पर क्वेश्चन चौसठ नंबर कह रहा है ये उनहत्तरवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार 2021 के संबंध में है, और सीधा आंसर देख लीजिए, काम खत्म। Only two, Rocketry the Nambi Effect सर्वश्रेष्ठ फीचर फिल्म, ये करंट अफेयर्स में मैंने कई बार पढ़ाया था। रॉकेटरी द को बेस्ट फीचर फिल्म कहा गया है, नाम्बी इफेक्ट को सर्वश्रेष्ठ फीचर फिल्म, ये बी यानी चौसठ में दो, यानी C is the right answer. चौसठ का आंसर है सी, चौसठ का आंसर है सी। अब आते आते हैं पैंसठ पर, जो इसरो द्वारा लॉन्च किए गए मंगलयान के संदर्भ में, सीधा आंसर पर आइए, बहुत डिटेल में नहीं जाएंगे, दोनों सही हैं, सही उत्तर है दोनों। दोनों क्या है, इसे मार्स ऑर्बिटर मिशन भी कहा जाता है। नवंबर 2013 में लॉन्च किया गया था, तो लॉन्च किए गए, ठीक है, ये सही है आपका बी। अब आगे आते हैं 66 नंबर पर, 66 क्वेश्चन पर आ जाते हैं हम लोग और 67 पर देखते हैं। 66 क्वेश्चन क्या है भाई, उसके बारे में चर्चा कर ली जाए तभी बात बनेगी। 66 क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में आई I T C का मतलब किसी भारतीय पंजीकृत द्वारा प्राप्त वस्तुओं सेवाओं, इनपुट टैक्स क्रेडिट की बात कर रहा है, ITC input tax credit, ITC की पात्रता इस प्रकार से हो सकती है, कर योग्य आपूर्ति, गैर कर योग्य आपूर्ति। इसका आंसर आप लोग देख लीजिए, और ए और बी दोनों दोनों इसका आंसर सही है। छाछठ में दोनों सही है, सिक्सटी सिक्स में दोनों सही है। अब आते हैं हम लोग कितना, ठीक है, अब हम लोग आते हैं 66 पर, जो है 67 पर आते हैं हम लोग, 67 पर आते हैं हम लोग, 67 पर आते हैं हम लोग। 67 क्या कह रहा है, 67 कह रहा है आपका A, A is the right answer, A is the right answer. Learner ji भी आ गए हैं, बहुत बढ़िया, जो है लर्नर जी भी आ गए हैं। ओके चलिए, प्रतीक श्रीवास्तव, पूनम यादव, सभी लोग आ गए हैं, सुमित जायसवाल फोन कर रहे हैं, सब लोग आप लोग, वीरेंद्र यादव, चिंता मत करिए, कहाँ था पेपर लीक, पता नहीं क्या क्या बात कर रहे हैं आप लोग, मैं नहीं जानता हूं भाई। अब आते हैं 67 नंबर पर, यानी A is the right answer, केवल बी और सी। ये मौलिक अधिकार पर संविधान का भाग थ्री यूएसए के बिल ऑफ राइट्स पर आधारित है, सही है भैया कह रहे हैं। और आगे बढ़ते हैं, ये संविधान के अनुच्छेद इक्कीस के मृत्यु का मूल अधिकार मूल अधिकार है, और भारतीय संविधान एक पूर्ण संघीय है, भारतीय संविधान मूलभूत अधिकारों को हटाया जा सकता है। आप लोग इस पर आ जाइए भैया, इस पर है 67 का आंसर है B and C, B and C यानी ए, ए, ए ऑप्शन सही है। अब आगे बढ़ते हैं हम लोग, कहाँ चलते हैं, 68 नंबर क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं। 68 नंबर क्वेश्चन पर हम लोग आगे बढ़ते हुए चलते हैं। 68 पर वेट करिए आप लोग थोड़ा सा।
थोड़ा सा मुझे भी मौका दीजिए पानी पीने का, आप लोगों की इजाज़त हो तो थोड़ा पानी पीने की हम जो है गुस्ताखी करें, लेकिन संभवतः पानी है नहीं, तो it is a very difficult task, पानी भी नहीं मिलेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, हम लोग बढ़ते हैं 68, हम लोग थे, अब 68 क्वेश्चन पर अब हम लोग आए हैं, ठीक है। 68 क्वेश्चन को हम लोग देख लेते हैं, क्या है भाई 68 क्वेश्चन और इसका हल क्या है। 68 नंबर क्वेश्चन आपका कह रहा है A, A is the right answer. A कह रहा है यानी ए फोर राज्य ललित कला कला अकादमी ए फोर यानी उन्नीस सौ बासठ, और बी आपका उत्तर प्रदेश संगीत नाटक अकादमी, दुनिया जानती है, बी में 63। फिर आ गया भैया सी टू भारतीय नाट्य भारतेंदु नाटक अकादमी जो लखनऊ में अपना देखते रहते हैं सब लोग, सी में 75 में। और ये रिपीटेड क्वेश्चन है, कई बार आया हुआ है, ये सब रिपीटेड क्वेश्चन है। और जो लोग अभी आए हैं वो जान लें कि सी न, सी कोड नेम सी का पेपर हल कर रहे हैं हम लोग, सी कोड वाला पेपर हल कर रहे हैं। और मेरिट भी बता रहे हैं, मेरिट 122 प्लस माइनस टू, ये आप देख लीजिएगा, इसी के आसपास होना चाहिए, मेरा अनुमान है, प्रारंभिक अनुमान है, जो कि सही होने के पूरे चांस हैं। जिनको मेंस, जिनको कंफर्टेबल है मेंस 15 तारीख से हम हमसे खुद पढ़ सकते हैं या कहीं से भी जहां से उनकी इच्छा हो, ठीक है। और जो है कल से इलाहाबाद हाई कोर्ट का टेस्ट सीरीज हल कर। आगे बढ़ते हैं हम लोग 69 नंबर क्वेश्चन पर हम लोग आगे आते हैं। 69 क्वेश्चन पर हम लोग आगे बढ़ते हैं। 69 नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है भाई? आसान है, पॉलिटी वाले क्वेश्चन गलत गड़बड़ नहीं है भाई। संविधान संघ की कार्यपालिका शक्ति भारत के राष्ट्रपति में निहित करता है, बिल्कुल सही करता है। भारत का राष्ट्रपति राज्य का संवैधानिक प्रमुख होता है, बिल्कुल सही बात है। और 69 क्वेश्चन का आंसर दोनों सत्य हैं और सही व्याख्या भी करता है, यानी A is the right answer. Polity के क्वेश्चन थोड़े इजी हैं, पॉलिटी के क्वेश्चन में बहुत ज्यादा प्रॉब्लम नहीं है। पीसीएस का सना, पीसीएस की टेस्ट सीरीज चलेगी, कोर्स नहीं चलेगा। कोर्स चलेगा इलाहाबाद हाई कोर्ट का एलांग विद टेस्ट सीरीज और आरओ मेंस का, ये अभी दो अभी कोर्स चलेंगे। आगे बढ़ते हैं 70 क्वेश्चन पर। सत्तरवां क्वेश्चन, सत्तरवां क्वेश्चन पे चर्चा कर ली जाए भाई। सत्तरवां क्वेश्चन क्या कह रहा है ये देख लीजिए। अफ्रीका में विक्टोरिया जलप्रपात के संदर्भ में जाम्बिया मोजाम्बिक की सीमा पर है, जाम्बेजी नदी पर है। तो 70 नंबर क्वेश्चन का सीधे आंसर लीजिए और नंबर टू यानी सी इसका आंसर है, केवल दो, जाम्बेजी नदी पर है, यही सही है। और सी इसका आंसर है यानी कि ओनली टू, ओनली टू, ये जो लिखा है सी आंसर सही है। अब आते हैं हम लोग आगे बढ़ते हैं और इकहत्तर नंबर क्वेश्चन पर आ जाते हैं। इकहत्तर नंबर क्वेश्चन हल नहीं किया है लेकिन यही हल कर देंगे आपके सामने। इकहत्तर नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है भाई वो देख लीजिए। लोकेश अपने घर से 15 मीटर उत्तर की ओर चला, यही हल करते हैं आपके सामने। लोकेश भाई हमारे एक मित्र भी हैं, वो 15 मीटर चले उत्तर की ओर, इधर गए।
फिर चला गए अपने घर से उत्तर की ओर चले गए पंद्रह किलोमीटर, फिर पश्चिम की ओर मुड़े। अब पश्चिम आप सभी लोग जानते हैं इधर होता है, यहाँ पंद्रह चले और दस किलोमीटर चल गए अब यहाँ पश्चिम की ओर। फिर वो दक्षिण की ओर मुड़कर पांच किलोमीटर चले भाई, अब यहाँ पांच किलोमीटर और चल गए। फिर अंत में पूरब की ओर मुड़कर दस किलोमीटर चले, यानी यहाँ चल पहुंच गए भाई, ठीक है। अब कह रहे हैं कितनी दूरी मुड़कर उसने, हाँ अंत में पूरब की ओर दस किलोमीटर, वो अपने घर से किस दिशा में है? घर उनका यही था, अपने घर से इस समय भैया वो किस दिशा में है? अपने घर से उत्तर दिशा में है। और क्या, उत्तर दिशा में है, अपने घर से उत्तर दिशा में है। बात खत्म हो गया, बिल्कुल कोई बात नहीं। आगे दीपक शर्मा जी कुछ कह रहे हैं, चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए हम लोग आगे करते हैं, बहत्तर नंबर क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। और जो है जिसको जो है इसको देखिए आगे, और हम लोग सीधा बहत्तर नंबर क्वेश्चन पर हम लोग चलते हैं। और ये देखिए, चलिए आगे आते हैं बहत्तर नंबर क्वेश्चन पर सीधा। बहत्तर नंबर क्वेश्चन सेवेंटी टू, यानी ए इसका सही है। बढ़ती आबादी का पेट भरने के लिए भारतीय की महत्वपूर्ण तकनीकी संस्था का सुधारों की आवश्यकता है। और भारत के कई हिस्सों में बड़ी जनसंख्या में किसान अभी भी कृषि के मानसूनी वर्षा पर निर्भर और प्राकृतिक उर्वरता पर निर्भर हैं। दोनों सत्य, ए सही है और सही व्याख्या भी करता है। बहत्तर का ए, ए दोनों पेपर में मिला करके 122 प्लस माइनस टू नंबर ले आइए, हो जाएगा काम। हम्म आगे तिहत्तर पर आते हैं। भारत का कौन सा राज्य चूना पत्थर, जिप्सम, नमक और जस्ता के भंडारण के लिए प्रसिद्ध है? और भैया जैसे ही चूना पत्थर, जिप्सम, नमक, जस्ता सब आ जाए, राजस्थान सही हो जाता है। ये भी आसान क्वेश्चन है, ये कठिन क्वेश्चन नहीं है, सब कोई जानता है। जिप्सम, नमक और जस्ता तीनों राजस्थान में आता है। राजस्थान में आपको तो कोई दिक्कत नहीं होगी। अब आगे बढ़ते हैं चौहत्तर नंबर क्वेश्चन पर। चौहत्तर नंबर का क्वेश्चन आप लोग देखिए, फिर आगे बढ़ते हैं। ये क्वेश्चन जो है देखिए, अभी मैंने हल किया था इसको। चौदह से बड़ी और पचास से छोटे विषम संख्याओं के योग का योग का एक चौथाई, one fourth of the sum of odd number greater than fourteen but less than fifty is none of these. इसमें से कोई नहीं, क्योंकि इसका उत्तर आता है आठ, वो किसी का वर्ग नहीं है, यानी D is the right answer. इसका आंसर है D, D is the right answer.
डी आंसर सही है। अब आगे बढ़ते हैं हम लोग कहां पर, जो है पचहत्तर नंबर क्वेश्चन पर, 75 नंबर क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ा जाए तब बात बनेगी। पचहत्तर नंबर क्वेश्चन गाजा पट्टी के संबंध में है, इसका उत्तर है सी, इसका उत्तर है सी। गाजा पट्टी वाले में दोनों सही है, मिस्र की सीमा से इसका इजराइल से लगती है, ठीक है, दोनों सही है। ये भी क्वेश्चन आसान है, ये भी क्वेश्चन आसान है, सीमा से लगा हुआ की बात कर रहा है। अब आगे आते हैं छिहत्तर नंबर क्वेश्चन पर, सतहत्तर नंबर क्वेश्चन, छिहत्तर नंबर क्वेश्चन आपका कह रहा है ओनली ए, ओनली वन सही है, A, A is the right answer. 76 में कौन है? ओनली ए सही है, यानी ए ओनली वन, ये ए वाला जिसको केवल एक कह रहा है यही सही है। क्वेश्चन क्या है? शिखर सम्मेलन जी ट्वेंटी निवेशक उत्तर प्रदेश वैश्विक निवेशक शिखर सम्मेलन 2023 लखनऊ में आयोजित किया गया था, सही बात है, यानी एक केवल एक सही है। शिखर सम्मेलन उद्घाटन भारत के राष्ट्रपति द्वारा नहीं किया गया था, यानी only A is the right answer. अब आगे चलते हैं सतहत्तर नंबर क्वेश्चन पर। अब सतहत्तर नंबर क्वेश्चन कह रहा है क्या, ये देख लिया जाए। सतहत्तर नंबर भी क्वेश्चन देख लेते हैं हम लोग तो बात बनेगी, नहीं तो गड़बड़ा जाएगा। सतहत्तर नंबर क्वेश्चन में सी आंसर सही है। क्या है? देवी पाटन उत्तर प्रदेश के जिलों में एक सही सुमेलित है। देवी पाटन मंदिर श्रावस्ती, चीनी मंदिर महोबा, बावनी इमली शहीद स्मारक फतेहपुर, यही सी सही है। सतहत्तर में सी सही है, सी सही है सतहत्तर में। अठहत्तर में देखते हैं ए काफी बोर्ड हैदराबाद, काफी बोर्ड, अठहत्तर नंबर क्वेश्चन, काफी बोर्ड हैदराबाद, काफी बोर्ड हैदराबाद, ठीक है, काफी बोर्ड हैदराबाद। अब आते हैं उन्यासी नंबर पर, उन्यासी नंबर क्वेश्चन आ जाते हैं हम लोग, देख लीजिए भाई 79 नंबर क्वेश्चन, 79 आप लोग इसको देख लीजिए क्या है। 79 नंबर का क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं। 79 क्या कह रहा है? 79 नंबर का क्वेश्चन आपका कह रहा है 79 और 80, ये सारे क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, ठीक है। चलिए घबराइए नहीं, भागिए नहीं, बस हो रहा है, सारे क्वेश्चन हो रहे हैं, डोंट वरी, बोर मत होइए, आप लोग थके मुझे मालूम है। 79 नंबर क्वेश्चन आपका कह रहा है, 79 में सी सही है। क्या है question? Kampala, Sudan, Kigali, Kinshasa, Khartoum, ये भैया राजधानियां हैं, राजधानियां हैं। और राजधानियों पर एक क्वेश्चन जरूर आएगा, हम आपसे चर्चा किया करते थे, आ गया राजधानी पे एक क्वेश्चन आना ही था, आ गया, ठीक है। अब आते हैं हम लोग 79 में सी, 79 में सी राइट आंसर, ए में टू यानी Kampala, Uganda, B Kigali, Rwanda, ये आप सी आंसर सही है। 80 पे आ जाइए, 80 क्वेश्चन कह रहा है पश्चिम घाट के विभिन्न दर्जे पश्चिमी घाट कहा जाता है, उत्तर से दक्षिण का थाल घाट, भोर घाट, पाल घाट, ये आसान क्वेश्चन है, बी इसका सही आंसर है। थाल घाट, भोर घाट और पाल घाट तीनों सही है। इक्यासी नंबर पर आ जाते हैं, इक्यासी नंबर क्वेश्चन करंट अफेयर्स का आ गया भाई, कह रहा है स्वर्ण पदक विजेता खेल बताओ। अन्नू रानी कौन सा, पारुल चौधरी कौन, तजिंदर पाल सिंह कौन सा, पलक गुलिया कौन सा, ये आप लोगों ने अच्छे से, इसमें कोई जीतने हारने वाला नहीं पूछा, सीधे पूछ लिया कौन किस खेल से संबंधित है, तो ये थोड़ा आसान बन गया। और इस क्वेश्चन का 81 क्वेश्चन का आंसर है आपका ए, यानी ए आंसर सही है। अन्नू रानी और भाला फेंक बताया था, पढ़ाया था, उसमें करंट अफेयर में पढ़ाया था भाई। और बी में वन, पारुल चौधरी 500 मीटर और तेजिंदर पाल सिंह तूर गोला फेंके हैं भाई, और पलक गुलिया 10 मीटर एयर राइफल। अब चलिए बयासी नंबर क्वेश्चन, हम लोग 82 नंबर क्वेश्चन देखते हैं, कितना 82, 83, 82 क्या कह रहा है ये देख लिया जाए। 82 नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है ये देखते हैं और फिर आगे बढ़ते हैं। 82 नंबर क्वेश्चन कह रहा है बारह लोग फ्रेंच पढ़ते हैं, फिर ये पढ़ते हैं तेरह लोग। ये क्वेश्चन का आंसर मैं आपको बताता हूं अभी, just now I will tell. ये है मैथ का क्वेश्चन और इन दोनों में से जो है बारह पच्चीस लोगों के एक समूह में बारह लोग फ्रेंच पढ़ते हैं, पंद्रह लोग अंग्रेजी पढ़ते हैं, जबकि छह लोग इनमें से छह लोग इन दोनों में से नहीं पढ़ते हैं, इनमें से कितने लोग फ्रेंच था अंग्रेजी पढ़ते हैं। इसका आंसर हम थोड़ा बाद में बताएंगे, इसका आंसर हमने किया नहीं है, but I think eight is the right answer, eight is the right answer. B ये सस्पेक्टेड है, इसको सस्पेक्टेड लेके चलिएगा, स्टार बना लीजिएगा, शायद एट है इसका आंसर, एट थोड़ा देख लीजिएगा, मैं थोड़ा डाउट में आ गया हूं। अब आते हैं 83 नंबर पर। 83 नंबर कह रहा है, 83 का आंसर है सी, ये सही है, इसमें कोई डाउट नहीं है। 83 का आंसर है क्या, सी। सी क्या कह रहा है, काला नमक, सिद्धार्थनगर, देसी घी, औरैया और आंवला प्रतापगढ़, केला फाइबर आपका जो है आपका कहाँ आ गया, डी टू कुशीनगर, ये हो गया आपका सी। अब आते हैं चौरासी नंबर क्वेश्चन पर, थोड़ा धैर्य बनाइए, जल्दी जल्दी खत्म कर रहे हैं, आप लोग भी घबरा रहे हैं इसलिए हम इसको जल्दी से कर रहे हैं, क्वेश्चन को तेजी से, क्वेश्चन को तेजी से करने की कोशिश कर रहे हैं जिसमें ज्यादा देर ना लगे। ये यहां पर आ जाइए भाई, क्यों भाग रहे हैं, क्यों भाग रहे हैं, भागिए नहीं, भाग के जाने नहीं देंगे। और अब आते हैं यहां पर हम लोग, क्या है भाई ये देखिए, तुलसीदास का जन्म बांदा जनपद के राजापुर नामक ग्राम, बचपन से रटे जा रहे हैं, बचपन से, बचपन से रटे जा रहे हैं, एक ही फलाने का यहाँ जन्म वहां जन्म, और हिंदी की किताबों में रटते चले आ रहे हैं। चौरासी नंबर पर आ जाइए तो केवल एक, उनकी पत्नी का नाम गीतावली नहीं था, यानी C is the right answer, इसका आंसर है सी। अब पचासी पे आते हैं, इसका आंसर है सी, पचास तीन सौ चौरासी डिग्री, ये भी आंसर सी है। जो घड़ी वाला चार मिनट आगे बढ़ जाती है, हर एक घंटे में चार मिनट आगे बढ़ जाती है, इसमें भी सी है।
सिलेबस भी बता देंगे इलाहाबाद हाई कोर्ट का, सारी चीजों में डिस्कशन हो जाएगा। कल से टेस्ट सीरीज ले सकते हैं, हमारा इलाहाबाद हाई कोर्ट ओपन हो जाएगी कल से टेस्ट सीरीज, और 18 तारीख से जो है आपका क्लास, और 15 तारीख से आरओ मेंस की क्लास जो मैं स्वयं लूंगा पूरी की पूरी। छियासी नंबर क्वेश्चन पर आते हैं हम लोग। अच्छा आर्टिकल, अच्छा आर्टिकल के बारे में हम चर्चा किया करते थे, आर्टिकल्स के बारे में संविधान के पिछले एक दो हफ्ते से लगातार कह रहे थे। आखिरी में आर्टिकल्स रटिएगा, देख लीजिएगा, सरसरी निगाह से आर्टिकल्स जरूर देखिए, कहा था या नहीं कहा। जो लोग हमारी क्लास देखते थे वो सभी लोग जानते हैं कि उनको पता था आर्टिकल्स लगातार, आर्टिकल्स लगातार हम लोग जो है कहते थे पढ़ लीजिए, पढ़ लीजिए, पढ़ लीजिए, आर्टिकल्स जरूर आएगा। आर्टिकल आया भी कई जगहों पर। पॉलिटी के सबसे इजी क्वेश्चन रहे हैं, पॉलिटी हमें बहुत इजी क्वेश्चन रहे हैं, जबकि हर बार ऐसा नहीं। और ज्योग्राफी में थोड़ा सा कॉन्सेप्ट लगाता, कोई डरा ना होता, डरने की जरूरत नहीं थी। ज्योग्राफी में कॉन्सेप्ट था, कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन थे जो एग्रीकल्चर से रिलेट करके पूछे गए थे, आसान क्वेश्चन थे। बाकी कुछ कुछ जगहों पर बहुत टफ क्वेश्चन भी पूछे गए थे, ऐसा नहीं है कि टफ क्वेश्चन नहीं पूछे गए। आगे बढ़ते हैं हम लोग, तो इसलिए जो है बहुत ज्यादा मेरिट जानेगी नहीं, लेकिन इतना भी कम नहीं जाएगी। आप तैयार रहिए, 122 के नीचे जाने जाने पे खतरा हो जाएगा, 122 के नीचे जाने पे खतरा हो जाएगा। अब आते हैं हम लोग सीधे 86 पर। 86 का आंसर है आपका ए, 86 में आंसर है ए, यानी अनुच्छेद 26 धार्मिक कार्यों का प्रबंध, अनुच्छेद 40 पंचायती राज जानते हैं, ग्राम पंचायतों का गठन हो गया, खत्म काम हो गया ए। अब 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की नगरीय जनसंख्या, नगरीय जनसंख्या का परसेंट आपको किसको नहीं पता है भाई? जो है भारत की नगरीय जनसंख्या का प्रतिशत आपको 2011 की जनगणना के अनुसार आपको बताना हो तो कितना होगा? यहां पर होगा sixty thirty one point I think eight percent है। इसको एक बार देख लीजिएगा, इसको एक बार 87 को देख लीजिएगा कि कितना है, 31.8 है, 31.2, एक बार देख लीजिएगा, मैं थोड़ा भूल रहा हूं, ये आप लोग थोड़ा सा देख लीजिएगा। और मुझे जहां तक उम्मीद है 31 पॉइंट जो है टू होना चाहिए। B is the right answer. B देख लीजिएगा, एक मिला लीजिएगा, इस पर मुझे डाउट है। 2011 की नगरीय जनसंख्या, 2011 की जनसंख्या 31.2 पर मैं आंसर कर रहा हूं बी पर, लेकिन एक बार मिला जरूर लीजिएगा जरूर। और ये इस पर जहां डाउट होता है मैं बता देता हूं। फिर आते हैं अट्ठासी नंबर क्वेश्चन पर। आसान क्वेश्चन देखिए, आसान क्वेश्चन था ये, ये कितना बताया गया था, लगातार आप चर्चा हुई थी जो है इन क्वेश्चनों पर, विशेष करके माउंटेन रेंज ये सब वो सब कुछ तो हम ही लेकर आए थे, आपसे चर्चा लगातार कर रहे थे। ज्योग्राफी के टीचर, साइंस के टीचर के साथ साथ बीच बीच में मैं ज्योग्राफी लेकर आ ही रहा था, आप लोगों के साथ ज्योग्राफी आपको पढ़ा ही रहा था।
88 क्वेश्चन का सी आंसर है। सी मतलब क्या हुआ? सी का मतलब ये हुआ ए में फोर एंडीज तो सभी लोग जानते हैं कहाँ है भैया, दक्षिणी अमेरिका में, जहां पर वो जो आपको चिली अर्जेंटीना ऐसे ऐसे आके ऐसे ऐसे पर्वत श्रेणी है जो आपका अर्जेंटीना के आसपास, चिली अर्जेंटीना इस तरह। और बी में थ्री अल्ताई माउंटेन कहाँ है? कहाँ? उत्तरी अमेरिका, ये सॉरी एशिया में अल्ताई माउंटेन है। आल्पस, तो आप आल्पस यूरोप में सबको जानते हैं। अपलेशियन आप उत्तरी अमेरिका, ऊपर अमेरिका में ऊपर अपलेशियन सब लोग को पता है, इसमें कहीं कोई डाउट नहीं है। 73 जीएस में सही है। पेपर हार्ड था निश्चित तौर पर, निश्चित तौर पर पेपर हार्ड था, ये मैं मानता हूं कि जीएस का पेपर हार्ड था, निश्चित तौर पर हार्ड था, लेकिन सभी के लिए हार्ड था, ये भी सही है। ऐसा नहीं था कि केवल आपके लिए हार्ड था तो मेरिट थोड़ी डाउन चली जाएगी। ऐसा तो है नहीं कि किसी के लिए हार्ड था तो किसी के लिए बहुत ईजी था, सबके लिए हार्ड था, आपके लिए भी हार्ड था, तो जैसे सबका होगा वैसे आपका भी होगा। मेरिट थोड़ी नीचे जाएगी, अच्छा होगा, परेशान होने की जरूरत नहीं है। आते आते हैं 89 पर आते हैं, 89 पर हम लोग आ जाते हैं और इस क्वेश्चन का जवाब देखें किसी ने बनाया है कि नहीं। ये रीजनिंग वाला क्वेश्चन है। एक निश्चित कोड में, चलिए यहीं पर हल कर लिया जाए क्या? हम्म यहीं पर हल कर लिया जाएगा तो हो जाएगा। आप लोगों को पता भी होगा, वैसे आप लोगों को पता भी होगा इस क्वेश्चन के बारे में, लेकिन फिर भी हम चर्चा करेंगे। कह रहा एक निश्चित एक निश्चित कोड में कारपोरेशंस को ये लिखा के रूप में लिखा जाता है, तो उसी कोड में जुडिशियल को कैसे लिखा जाएगा? आप लोग इसको थोड़ा सा रीजनिंग का क्वेश्चन है, मिला लीजिएगा, साथ साथ ऐसे लिख लीजिएगा, एक तो एक तरफ ऐसे लिख लीजिएगा, यहाँ पर C O R P O R A ऐसे लिख लीजिएगा, और यहाँ पर इसको ले लीजिएगा, यहाँ पर मिलाते ए ये करके यहाँ पर ले लीजिए, इसके सामने लिख लीजिएगा और देखिएगा कैसे चेंज हुआ है। P R O P R O C T A C T A R O R, यहाँ आर ओ, जो है इसी तरह जो है यहाँ पर टी। तो देख लीजिएगा इसमें क्या क्या रिश्ता बन रहा है, उसी अनुसार आगे बढ़ते जाइएगा। ठीक है, तो इसमें ज्यादा परेशान नहीं, रीजनिंग का क्वेश्चन है, आप लोग थोड़ा इसको देख लीजिएगा घर पे जो है। हाँ, ये तो पहला सही है बता रहे हैं हमारे मित्र, किसी ने बताया पहला सही है, पहला ही सही है। आगे बढ़ते हैं हम लोग और आते हैं 90 नंबर क्वेश्चन पर। 90 नंबर क्वेश्चन आपका क्या कह रहा है, 90 नंबर क्वेश्चन आपका क्या कह रहा है, देखिए ये भी रीजनिंग का तो है क्या? नहीं, रीजनिंग का नहीं, रीजनिंग वाला आप घर से कर लीजिएगा, जितने क्वेश्चन होंगे रीजनिंग वाला क्वेश्चन मैंने अभी हल सब नहीं किए, कुछ किए सब नहीं हल किए। जो मैथ का था वो कर लिया था, रीजनिंग नहीं किया था अभी मैं। 90 नंबर क्वेश्चन में सी सही है।
ये भैया बंगाल ब्रिटिश इंडियन सोसाइटी की स्थापना 1843 वाला, इस क्वेश्चन की मैं बात कर रहा हूं। और 90 नंबर में सी सही है, यानी ए और बी दोनों सत्य हैं और ए आर ए की सही व्याख्या करता है। चार थॉमसन को द्वारकानाथ टैगोर इंग्लैंड में भारत राजनीतिक, बस इसका सी आंसर सही है, इसका आंसर सही है सी। अब आते हैं हम लोग 91 में। 91 का आंसर आप ही लोग कर दीजिएगा, आप लोगों ने वहां पे हल किया होगा, मैंने किया नहीं था, तो you can tell me better, you can tell me better, नहीं मैं बताता हूं अभी बेटर हो ही जाएगा, कोई चिंता की जरूरत नहीं है। और आसान क्वेश्चन है, पांच तीन और पांच जोड़ के आठ बना दिया, आठ और पांच जोड़ के तेरह बना दिया, ठीक है, आठ तीन और पांच जोड़ के आठ बना दिया, और फिर पांच और आठ जोड़ के तेरह बना दिया, फिर आठ और तेरह जोड़ करके हाँ तीन पांच आठ हो गया, फिर आठ पांच तेरह हो गया, फिर जो है आप तेरह और बीस जोड़ के ये बना देंगे थर्टी, इसमें से कोई नहीं होगा, शायद डी, डी ऑप्शन सही होना चाहिए, ठीक है, बी ऑप्शन होना चाहिए सही, डी ऑप्शन होना चाहिए इसमें सही, आई थिंक सो, मैंने फिलहाल नहीं किया है, बट डी ऑप्शन इनमें होना चाहिए। अब आते हैं हम सीधा 92 पर, 92 नंबर क्वेश्चन पर हम लोग आएंगे तब बात बनेगी। सीधा आते हैं 92 नंबर क्वेश्चन पर। 92 कह रहे राष्ट्रीय पुस्तक मेला के संदर्भ में 22 सितंबर से 2 अक्टूबर लखनऊ में इसका आयोजन भारत सरकार द्वारा किया गया। 92 का आंसर है ओनली वन, ये जो है लखनऊ में आयोजित किया गया था, यानी ए आंसर सही है। 92 में ए आंसर सही है, ए आंसर सही है 92 में, ठीक है। अब आते हैं 93 में, 93 में डी, 93 में डी सही है, डी आंसर आपका सही है। 93 में आंसर है क्या, डी। 93 में आंसर है डी। डी मतलब ए सत्य और आर असत्य। क्या है? नर, नरगेस मोहम्मदी को 2023 के लिए नोबेल पुरस्कार, वो प्रेस स्वतंत्रता के पक्ष में लड़ती हैं। ये जो है नरगिस मोहम्मदी महिलाओं की स्वतंत्रता के लिए लड़ती हैं, ना कि प्रेस स्वतंत्रता के लिए, महिलाओं के लिए। कृष्णा यादव, कटाप 122 के आसपास रहना चाहिए, इससे जो है कम नहीं होना चाहिए। 122 के आसपास कटाप जाएगा, इससे कम की उम्मीद हमें कम है, यानी डी इसका सही आंसर 93 का। अब आते हैं हम सीधे 94 पर, 94 पर आते हैं और इसको भी हल करते हैं, इस क्वेश्चन को भी हल करते हैं। क्या है स्टोरीज के पीछे, 94 से लेकर आगे जल्दी जल्दी करेंगे। चौरानवे, चौरानवे आप सभी लोग इस क्वेश्चन का आंसर जानते भी होंगे। चौरानवे क्वेश्चन का सीधे आंसर बताएंगे और आगे बढ़ेंगे। Only one, A is the right answer, यानी ए, ए सही है। उत्तर प्रदेश के संदर्भ में आयुर्वेद महोत्सव 2023 झांसी में आयोजित किया गया, ये वाला क्वेश्चन में केवल एक सही है, ठीक है। ताज महोत्सव राजधानी लखनऊ में नहीं होता है भैया, वहां पर ताज महोत्सव मनाया जाता है ताजगंज आगरा में। चलिए आगे 95 पर चलते हैं। 95 का आंसर आप लोगों के सामने D is the right answer, D, D सही है। 95 में क्वेश्चन क्या है? मधुबनी बिहार, मधुबनी बिहार तो सब लोग जानते ही हैं। और लेपाक्षी बी में थ्री, बी में थ्री लेपाक्षी आंध्र प्रदेश, और पटचित्र सी में वन यानी उड़ीसा में, वारली जो है आपका गया महाराष्ट्र में। अब आते हैं 96 क्वेश्चन पर। 96 क्वेश्चन के बारे में चर्चा कर लेते हैं। और 96 क्वेश्चन क्या है वो देख लीजिए सभी लोग। 96 क्वेश्चन आरओ के लिए तैयार हो जाइए आप सभी लोग, आरओ मेंस के लिए तैयार हो, जिनका पेपर खराब हुआ है वो लोग अफवाह पता नहीं क्या क्या बातें आप लोग कर रहे हैं। चलिए ठीक है, चिंता मत करिए। ओके, आगे बढ़ते हुए हम लोग चलते हैं, हम लोग चलते हैं आगे बढ़ते हुए 97, 96 नंबर क्वेश्चन पर। 96 क्वेश्चन में बी सही है, बी ऑप्शन राइट है आपका बी, यानी एक्सरे दृश्य किरणें और जो है अवरक्त किरणें, रेडियो तरंगे, इनको जो है इनकी आवृत्ति के बढ़ते क्रम में करना है। तो चार पहले रहेगा। रेडियो तरंगे कम फ्रीक्वेंसी की होती हैं, लेसर फ्रीक्वेंसी रेडियो तरंगे कम फ्रीक्वेंसी की होती हैं। उसके बाद आपकी अवरक्त होती हैं उससे ऊपर जो है, और फिर आपकी दृश्य किरणें, फिर आपका B is the right answer, B है आपकी सही आंसर है, बी आपका सही आंसर है 96 में। अब 97 में आते हैं बी, 97 में बी, ना तो एक ना दो, इसकी स्थापना किसकी? संगीत नाटक अकादमी की 1965 कहा जा रहा है, बनारस में कहा जा रहा है, बी इसका आंसर है सत्तानवे का बी। अब आते हैं हम लोग अट्ठानवे पर, क्वेश्चन नंबर अट्ठानवे और निन्यानवे देखते हैं। अट्ठानवे क्वेश्चन क्या है ये देख लीजिए, क्वेश्चन क्या है अट्ठानवे नंबर, निन्यानवे नंबर। अट्ठानवे नंबर है चीनी उद्योग प्रारंभ में उत्तर प्रदेश में स्थित था, गन्ने की कम उपज, कम पेराई, उद्योगों असंतोष और स्थापना, ये सब बातें हो रही हैं। इस क्वेश्चन का सीधे सीधे 98 का क्वेश्चन का है सी दोनों, यानी चीनी उद्योग उत्तर प्रदेश में प्रारंभ हुआ, गन्ने की कम उपज, पेराई सत उद्योगों के असंतोष कहाँ चीनी उत्पादन में समस्याएं हैं। ठीक है, ये है 98 में सी। अब 99 में देखो, मेगापोलिस शब्द का सर्वप्रथम किसने किया? मेगापोलिस शब्द का ये जनसंख्या के जो आपका थ्योरी पार्ट है उसमें से लिया गया हुआ है। और 90, 99 में Jean Gottmann is the right answer, megapolis को जीन गाटमैन ने किया था। अब आते हैं 100 नंबर क्वेश्चन पर, 100 नंबर क्वेश्चन की चर्चा कर ली जाए। 100 नंबर क्वेश्चन, ये 100 नंबर क्वेश्चन पर आते हैं हम लोग। और सौवां क्वेश्चन आगे बढ़ रहे हैं, 140 होने ही वाला है, परेशान मत होइए।
हो गया समझ लीजिए। और जो है आपका आ गया कितना, 99 से हो गया आपका 100 नंबर क्वेश्चन। 100 नंबर क्वेश्चन पर आइए और 100 नंबर क्वेश्चन पर पहला मुक्ति विषय विथ ग्राम, ये A is the right answer, ठीक है, बस इतना समझ लीजिए। 101 नंबर आ जाइए। 101 नंबर अनुसूचित क्षेत्रों के संदर्भ में क्योंकि कौन सा सही है? भारत का राष्ट्रपति अनुसूचित क्षेत्रों का सूचित करता है, अनुसूचित क्षेत्रों और राज्यों को जनजातीय सलाहकार परिषद का गठन किया जाता है। 101 नंबर क्वेश्चन में आपका है सी, दोनों सही हैं, दोनों सही हैं इस वाले में, अनुसूचित वाले में दोनों, बोथ आर राइट, दोनों क्वेश्चन सही हैं। अब आगे बढ़ते हैं 102 नंबर पर बी, 102 में बी, 102 क्या है कि राज्य के नीति निर्देशक तत्व न्यायालयों द्वारा प्रवर्तनीय नहीं है, सभी लोग जानते नहीं है, और कानून निर्माण में सिद्धांतों का राज्य लागू करना कर्तव्य होगा। कौन नहीं जानता कानून निर्माण में इनका राज्य के नीति निर्देशक तत्व पथ प्रदर्शक का काम करते हैं। ये क्या होते हैं, ये जो है टास्क बेरर गाइडिंग प्रिंसिपल हैं, ये हमारे गाइड करते हैं कानून निर्माण में, दोनों सही है, B is the right answer. अब आते हैं 103 नंबर क्वेश्चन पर और 104 नंबर क्वेश्चन पर हम लोग आते हैं। 103 और 4 देख लेते हैं, सबको पता है कौन कहाँ है भैया, कोरबा कहाँ है कौन नहीं जानता, कोरबा कौन नहीं जानता है, और लेकिन फिर भी क्वेश्चन को मिला लिया जाए। 103 में डी, डी इसका सही आंसर है। जो है कहलगांव, कहलगांव कहाँ है भैया, ए में 2 बिहार और बी में 1 खरगोन मध्य प्रदेश, सब कोई जानता है। सी में 4 कोरबा छत्तीसगढ़ कौन नहीं जानता, कुडगी जो है ये कर्नाटक, सभी लोग जानते हैं। आसान क्वेश्चन देखिए, ज्योग्राफी के क्वेश्चन आसान रहे हैं, निश्चित तौर पर आसान रहे हैं। ज्योग्राफी के क्वेश्चन थोड़ा सा, थोड़ा सा पकड़ में है, जिसको पता है राज्यों का, क्षेत्रों के, जगह के बारे में, थोड़ा फसलों के बारे में, उसका कोई दिक्कत नहीं हुई है। अब आगे हम लोग बढ़ते हैं 104 नंबर पर। 104 नंबर क्वेश्चन पर आते हैं कोयला के संदर्भ में। कह रहे हैं कोयला के संदर्भ में कौन सा सही है? 104 में ए, यानी ए ए सही आंसर है। भारत कोयला के संदर्भ में भारत दुनिया कोयले का अग्रणी उत्पादक तो में से एक है, बिल्कुल सही है। झारखंड छत्तीसगढ़ में कोयले का भंडार है, कौन नहीं जानता, आसान क्वेश्चन है, कौन नहीं जानता झारखंड और छत्तीसगढ़ में कोयले का भंडार है, बिल्कुल है, सबको पता है कोयले का भंडार यहीं पर है। तो एक व दो दोनों, यानी A is the right answer. चलते हैं क्वेश्चन, अगले क्वेश्चन पर, और यहाँ क्वेश्चन को बढ़ाते हुए आगे 105 नंबर क्वेश्चन चलते हैं, 106 नंबर, 107 नंबर, फिर आगे बढ़ते हुए चले जाते हैं। आगे देखते हैं 105 नंबर क्वेश्चन। 105 में सी सही है भाई, सी मतलब क्या हो गया आपका, ये वाला सी आपका हो गया सही है, सी आंसर, यानी ए में टू। विश्व जनसंख्या दिवस कौन नहीं जानता, 11 जुलाई को होता है भाई।
विश्व वन्य जीव दिवस आपका मार्च तीन, ये लोग हो सकता है कम जानते हो, लेकिन ओजोन परत तो सबको मालूम सोलह सितंबर होती है। विश्व स्वास्थ्य दिवस सात अप्रैल को सबको मालूम है, केवल विश्व वन्य जीव भले न रहा हो, सी द राइट आंसर। और जो है अब आते हैं 106 नंबर पर, ऑस्ट्रेलिया ग्रेट बैरियर रीफ के बारे में। ऑस्ट्रेलिया के उत्तर पूर्वी तट पर है, बिल्कुल सही बात है, कौन कह रहा नहीं है, होना ही है, सही है। दूसरा, इसकी लंबाई 2500 किलोमीटर से अधिक है, ये आपका जो है गलत है, यानी 106 में D is the right, D यानी केवल एक, केवल एक सही है, डी इसका आंसर है। आते हैं 107 नंबर पर, गत दिवस में एक दिन पूर्व रविवार था, तो कल के दिन पश्चात तीन दिन पश्चात कौन सा दिन होगा, ये तो मैंने हल नहीं किया है क्वेश्चन को, ये रीजनिंग का क्वेश्चन आप हल कर लीजिएगा, ये अभी फिलहाल मैंने हल नहीं किया है। और अब आते हैं 108 नंबर पर, 108 नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, रीजनिंग वाला फिर देखेंगे, ये वाला रीजनिंग 107 कर लीजिएगा और जो है या व्हाट्सएप कर दीजिएगा हमारे नंबर पर, हम आंसर कर देंगे, घर जाके इसका आंसर कर देंगे, ठीक है। शुभम जो है वर्मा जी, जिंदगी में रास्ते बहुत हैं, आप घबराइए नहीं, अनावश्यक रूप से तनाव मत लीजिए। सामने अवसर है, पीसीएस का है, 750 से अधिक सीटें हैं, फिर इलाहाबाद हाई कोर्ट का है, फिर एलटीजीआईसी, तमाम चीजें हैं, घबराना जिसका खराब हुआ है उसे घबराना नहीं है, जिंदगी में अवसर की कमी नहीं होती है, ठीक है, जिसका अच्छा हुआ है बहुत अच्छा है, ठीक है, हम्म ओके। चलिए अब आते हैं 108 में ए, 108 का ए सही है, 108 में ए सही, 108 है क्या? एक शर्त अनुबंध में मुख्य उद्देश्य के लिए आवश्यक एक शर्त है, और एक शर्त एक उल्लंघन क्षतिपूर्ति का दावा करने का अधिकार देता है, ना कि अनुबंध को। 108 का 108 क्वेश्चन का ए सत्य है, ए वाला यानी option A is right, A सत्य है, आर असत्य है, यानी ए ऑप्शन सही है। 109 में मिनी माता रोड के बारे में है, मरकरी, मिनी माता मरकरी, माँ से मिनी माता, माँ से मरकरी, मरकरी से प्रदूषित जल से मिनी माता होता है। आगे बढ़ते हैं हम लोग और 110 नंबर क्वेश्चन पर हम लोग आगे जाते हैं। 110वां नंबर क्वेश्चन, चलिए 110 नंबर क्वेश्चन पर हम लोग चर्चा करते हैं। ठोसों के यांत्रिक गुण के संदर्भ में रबड़ का यंग गुणांक स्टील की तुलना में अधिक होता है, किसी कुंडली का खिंचाव उसके अपरूपण गुणांक द्वारा निर्धारित होता है। 110 नंबर क्वेश्चन में ए यानी only two is the right answer, A A option A जिसमें ओनली टू लिखा है यही सही है। अब आते आते हैं 111 नंबर क्वेश्चन पर, और जो करंट अफेयर से ज्यादा रिलेटेड अब क्वेश्चन आ रहे हैं, शायद क्वेश्चन आने वाले हैं ज्यादातर। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये जो है ये जनसंख्या का क्वेश्चन है, जनसंख्या का क्वेश्चन आप लोग फिर से देख लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। आते हैं हम लोग भारत में ब्रिटिश काल में कितने से कार्यकाल में पहली बार जनगणना, पहली बार जनगणना कब हुई थी भैया? ब्रिटिश काल में पहली जनगणना के बारे में इस क्वेश्चन लॉर्ड मेयो के काल में आप सभी लोग जानते हैं, इस पर चर्चा हुई थी। जनगणना का इतिहास पढ़ लिया जा पढ़, पढ़ना ये बात हमने कही भी थी आप लोगों से, ये पढ़ लीजिएगा, ठीक है।
कटाप तो बता दिया मनोज कुमार सिंह 122 क्वेश्चन के आसपास कटाप रहेगा 122 क्वेश्चन प्लस माइनस जो भी दो चार क्वेश्चन हो, प्लस माइनस टू 122 के मान के चलिए, इससे नीचे थोड़ा सा कम उम्मीद है। फिर आगे बात चलते हैं 111 पर आते हैं, 12 अब 12 पर आते हैं। जी ट्वेंटी के बारे में है ये, जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2023 के बारे में, इसका 112 क्वेश्चन का आंसर है डी। ब्राजील जोको विडोडो देश के उनके मुखिया के बारे में, अर्जेंटीना करा कौन सही नहीं है, ब्राजील में जोको विडोडो अब नहीं है, वो गए कब से। अर्जेंटीना, अल्बर्टो, कनाडा सही है, ऑस्ट्रेलिया सही है, ये नहीं सही, ब्राजील वाला यही सी डी ऑप्शन सही है, 112 में डी ऑप्शन सही है। अब पता नहीं भाई कोई जो है कमेंट नहीं पढ़ रहे हैं, पढ़ा रहा हूं तो कमेंट कहाँ, बताइए भाई, कमेंट पढ़ लेते हैं थोड़ी। अभी कमेंट पढ़ेंगे तो जो है आप लोग कहें व्हाट्सएप आंसर सेंड किया गया है, पता नहीं भाई। 145 सही है, मनोज कुमार सिंह वेरी गुड, जिन्होंने 145 सही है, बहुत अच्छा। पेपर लीक हो गया कोई करा, पता नहीं भाई, मुझे नहीं पता, टोटल बता रहे हैं। हाँ भाई टोटल बता रहा हूँ 122 क्वेश्चन टोटल, हिंदी और जीएस मिला के 122 के नीचे नहीं जाएगी, लेकिन 122 तक हो जाएगा। मेरा पेपर, अब ये मोदी जी एक लिख रहे हैं कि मेरा पेपर खराब हो गया, प्रधानमंत्री जी की तरह जो है आपका नाम है, आपका पेपर कैसे खराब हो गया भाई। चलिए आते हैं 113 नंबर पर बात करते हैं। 113 नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, ओनली बी, बी आंसर, वन्य जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर, केवल जंगली जानवरों की सुरक्षा के लिए, ये केवल जहां लग गया तो क्वेश्चन तो वहीं गड़बड़ा जाता है। ओनली टू यानी बी आंसर सही है इसका। फिर आते हैं 114 पर, रमेश की ऊंचाई पांच फीट है, पांच फीट को नैनोमीटर में करना है, पांच फीट को पहले मीटर में बदलिए फिर नैनोमीटर में बदल लीजिए आप। तो नैनोमीटर टेन पॉइंट जो है माइनस नाइन होता है, आप लोग सभी जानते हैं। टेन पॉइंट माइनस नाइन से पहले फीट को, पांच फीट को, फीट में जो है पांच फीट को पहले मीटर में कन्वर्ट कर लीजिएगा और मीटर में करने के बाद टेन पॉइंट नाइन से मल्टीप्लाई कर दीजिएगा, जो भी आएगा वही आंसर होगा। 115 पर आते हैं, 115 में डी सही है कि घटते जनसंख्या क्रम के अनुसार जनघनत्व वाले राज्यों में सबसे पहले बिहार, पश्चिम बंगाल, केरल, उत्तर प्रदेश। सही, आसान क्वेश्चन था, शुरुआत के क्वेश्चन कठिन थे लेकिन बाद वाले कठिन नहीं थे। ये देखिए आसान क्वेश्चन है इसमें काफी, देखो मिक्स क्वेश्चन है, कुछ आसान है कुछ कठिन। ओवरऑल क्वेश्चन थोड़ा सा हायर साइड था, थोड़ा सा अपर साइड था, इसमें कोई डाउट नहीं है, किसी को कोई डाउट नहीं है कि थोड़ा सा अपर साइड क्वेश्चन था, निश्चित तौर पर अपर साइड, अपर साइड था। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि जो है कि क्वेश्चन बहुत ज्यादा कठिन था या क्वेश्चन बहुत इजी था, थोड़ा सा अप साइड था निश्चित तौर पर। हमेशा हम कहते हैं कि जो है आरओ का पेपर थोड़ा सा अपर साइड रहता है, थोड़ा सा कठिन रहता है, आरओ का पेपर निश्चित तौर पर थोड़ा कठिन रहता ही है। चलिए चिंता मत करिए, जो होना है वही है, वही जो राम रच रखा होगा, वही जो ईश्वर ने लिखा होगा। आपने मेहनत की, आपने कोशिश किया तो जो है आपने, आपकी कोई गलती नहीं है। प्रियंका मिश्रा जी 122 प्लस रहेगा, ये मुझे भी आइडिया है, चिंता मत करिए, सब सही होगा। कोई कह रहा है कुछ, कोई कह रहा है कुछ, मैं क्या क्या देखूं। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग जो है, और 115 नंबर देख लिया, 116 नंबर देखते हैं। 116 में वन सही है, वन क्या है भाई देखा जाए, 116, 116 यहां देख लीजिए, 116 नंबर क्वेश्चन पहले देखा तो जाए क्या है। स्मार्ट सिटी वाले में, स्मार्ट सिटी वाले में ए आंसर राइट है, जिसमें इंदौर मेजबानी वाली बात कही गई, मेजबानी इंदौर सितंबर माह में आयोजन, दोनों सही, A is the right answer. आते 117 पर, 117 में डी सही है। डी क्या है? निम्नलिखित अधिनियमों को लेक्स लोकी अधिनियम, बंगाल टेनेसी, आयु सहमति अधिनियम, भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम, इसमें डी सही है। डी यानी पहले एक दो तीन चार, पहले आएगा एक बंगाल टेनेसी, ये लोकी, फिर बंगाल टेनेसी, आयु सहमति, विश्वविद्यालय, यानी one two three four, D option सही 117 में। एक सौ जो है सर आपको क्या लगता है पेपर, पेपर आसान तो मुझे नहीं लगता, पेपर थोड़ा टफ साइड था जरूर, मैं मानता हूं पेपर थोड़ा सा टफर था, लेकिन जब पेपर टफ होता है तो वो जो है आपकी मेरिट डाउन जाती है, थोड़ी सी डाउन होती है, लेकिन आपका मोरल नहीं डाउन होना चाहिए, आपकी हिम्मत नहीं डाउन होना चाहिए। मेंस की तैयारी स्टार्ट कर दीजिए, अगर आप 122 प्लस आता है तो तुरंत मेंस की तैयारी, एक दिन एक दिन आराम कर लीजिए आजकल में, इसीलिए हमने दो दिन की छुट्टी भी दे रखी है, तीन दिन, हम 15 से स्टार्ट करेंगे मेंस, और जबकि इलाहाबाद हाई कोर्ट का तो हम कल से ही शुरू कर रहे हैं टेस्ट सीरीज, और 18 से क्लास, लेकिन 15 से आरओ मेंस की क्लास करेंगे, इसीलिए आप लोग थोड़ा रेस्ट मिल जाए, आप लोग थोड़ा मिला लें, कंफर्म हो जाएं, फिर आगे बढ़ते हैं आप लोग, चिंता मत करिए। चलिए आगे बढ़ते हैं, 118 नंबर क्वेश्चन पर आते हैं हम लोग। 118 नंबर क्वेश्चन, 118 नंबर क्वेश्चन क्या है, इस पर आ जाइए। 118 नंबर क्वेश्चन पर आ जाइए, देखा जाएगा, ठीक है। 118 नंबर क्वेश्चन आपका क्या कह रहा है, 118 नंबर क्वेश्चन कह रहा है, ये आपका सीधा आंसर लीजिए, बहुत पढ़ाने की यहां आवश्यकता नहीं है। डी, डी सही है इसमें। Karl Marx, principle of political economy and taxation, ये कौन सा जोड़ी सही सुमेलित नहीं है, यही सुमेलित नहीं है कार्ल मार्क्स वाली। Gunnar Myrdal, Asian drama, J M Keynes, Adam Smith, सब सही है, यही कार्ल मार्क्स वाला सही नहीं। एक सौ उन्नीस पर आते हैं, एक सौ उन्नीस में सी दोनों। एक सौ उन्नीस क्वेश्चन क्या है, मिरात सिकंदरी पुस्तक के लेखक गुजरात के सुल्तान महमूद बेगड़ा, व्यापारिक मार्गों की सुरक्षा का उचित प्रबंधन का वर्णन, दोनों सही है। जो है ए एंड बी दोनों, यानी सी आंसर सही है इसका, सी आंसर सही है, इसका सी आंसर सही है। UPSC एई की लगभग 400 वैकेंसीज हैं, 300, साढ़े तीन सौ वैकेंसीज हैं, लगभग 300 वैकेंसी तो केवल पीडब्ल्यूडी की है। आएगी सोनम अग्रवाल जी, आप काफी दिनों से पूछ रही हैं, जरूर आएगी, आप डोंट वरी, चिंता मत करिए, आप करते रहिए। फिर आगे बढ़ते हैं हम लोग 120वें क्वेश्चन की तरफ। 120वें क्वेश्चन का डी आंसर है श्री काकाकुलम। निम्नलिखित में से कौन सा मैग्नीज उत्पादक क्षेत्र कर्नाटक में नहीं है? श्री काकाकुलम कर्नाटक में नहीं है, चिकमंगलूर है, बेलारी है, सिमोगा। कौन नहीं जानता कर्नाटक के इन शहरों को? कर्नाटक के इन शहरों का नाम किसने नहीं सुना है? सबने सुना है। जहां मैं कठिन सोच रहा था वहां आसान है, जहां मैं आसान सोच रहा था वहां कठिन। देखिए कठिन मैं सोच रहा था ज्योग्राफी से आएंगे, लेकिन ज्योग्राफी के क्वेश्चन आसान आए थे। कौन बेलारी, चिकमंगलूर, सिमो, सिमोगा कौन नहीं जानता कर्नाटक में है? श्री काकाकुलम कर्नाटक में नहीं है। मिक्स था, कुछ कठिन थे, कुछ आसान था, यानी कि जो है मिक्स क्वेश्चन था, थोड़ा टफर साइड रहता है, ये आप लोग हम निश्चित। साबिया पठान कह रही 135 आ रहा है, नथिंग टू वरी, 135 बहुत अच्छा है, कोई चिंता करने की जरूरत नहीं है। बिल्कुल कोर्स आ गया, 18 तारीख से इलाहाबाद हाई कोर्ट का चला रहे हैं और कल से टेस्ट सीरीज स्टार्ट हो गई है Allahabad high court R O R O की, जो कि वैकेंसी बहुत नियर है। चलिए आगे बढ़ते हैं और जो है मिक्स, देखिए मिक्स था, थोड़ा सा टफर साइड और थोड़ा सा मिक्स, इजी और टफ का मिक्स, थोड़ा सा इसको ऊपर साइड हम मानते हैं, थोड़ा कठिन तो था ही, लेकिन मेरिट भी डाउन चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग और बढ़ते हैं इक्कीसवां क्वेश्चन की तरफ। और इक्कीसवां क्वेश्चन आते एक सौ इक्कीसवां, एक सौ इक्कीसवां देख लो भैया, अरब प्रायद्वीप का हिस्सा नहीं है। जरा बताओ ये, ये कौन सा कठिन क्वेश्चन था, ये आप लोग बता दीजिए आप लोग हमें। देखिए कौन सा नहीं है अरब प्रायद्वीप का हिस्सा, कौन नहीं? ओमान नहीं है, इराक नहीं है, कुवैत नहीं है, सीरिया नहीं है, कौन सा नहीं है? आपको अच्छे से पता है, डी वाला नहीं है, ओमान नहीं है, ओमान नहीं है, वो यमन है उस प्रायद्वीप में, ओमान इधर है, ओमान दूसरी तरफ है, ये नहीं है बस, और क्या। आ गया है कोर्स नीरज कुमार, आप संपर्क कर सकते हैं हमारे इस नंबर पर, व्हाट्सएप कर सकते हैं six three nine two zero eight two six one five या seven four five eight zero four one seven double two पर संपर्क कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, नहीं तो गड़बड़ हो जाएगा। अब आते हैं हम लोग कहां पर, अब हम लोग आते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है भाई? अगला क्वेश्चन आपका कह रहा है 123 नंबर, 123 नंबर क्या कह रहा है भाई? 123 का देखा जाए, 123 का आंसर सीधा सीधा लीजिए, सीधा आंसर करिए, बहुत लंबा समय नहीं। बी आंसर इसका सही है, बी आंसर सही है। बी मतलब ए में थ्री, इलाहाबाद बैंक, तो अठारह सौ पैंसठ, बी में फोर पंजाब नेशनल बैंक अठारह सौ चौरानवे, सी में टू अवध कॉमर्शियल बैंक अठारह सौ इक्यासी, यही सब है कहानी। डी में वन देख लीजिएगा, बी आंसर सही है इसका 123 का। अब आगे आते हैं 124 पर, सी आंसर है 124 वाले का। 124 का आंसर देख लेते हैं सी, 124 का आंसर भी देख लेते हैं हम लोग, फटाफट देख लेते हैं। सी आंसर सही है, ओनली वन। 124 का आंसर है ओनली सी। यहां पर आ जाइए आप, सी ये वाला जो एमपीडी एम एमपीडा का मुख्यालय की स्थापना उन्नीस सौ बहत्तर में, इसका मुख्यालय कोलकाता में, सी यानी ओनली वन। 125 पर आ जाइए, 125 का आंसर है ए। क्या है ये? प्रधानमंत्री गरीब कल्याण पैकेज, मुस्कान स्कीम, मिशन प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना, इसका 125 का मैंने बताया ए। ए में टू प्रधानमंत्री जन कल्याण पैकेज यानी 2020, दूसरा मुस्कान स्कीम आपकी आ गई 2021, सी मिशन इंद्रधनुष आपका आ गया वन, सॉरी हाँ वन यानी 2014। प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना बचा आपका कौन सा यहाँ पर, सॉरी जो है आपका डी में थ्री, हाँ डी में आ गया 2018। ये हो गया आपका क्वेश्चन। अब आते हैं हम लोग 126 नंबर पर, 126 नंबर का क्वेश्चन देखते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। सोनू अवस्थी एपीएस का रिजल्ट भाई 10-12 दिन वेट कर लीजिए, आ जाएगा एपीएस का रिजल्ट, डोंट वरी. एपीएस का रिजल्ट क्या उम्मीद है कट ऑफ की 122 के आसपास रहेगी कट ऑफ, बहुत परेशान मत होइए, 122 के आसपास कट ऑफ रहेगी, 122 के आसपास कट ऑफ रहेगी। चलिए 126 नंबर डी सही है इसमें, वो आपने देख ही लिया होगा, बता ही दिया मैंने, नहीं बताया क्या? चलिए देखते हैं। 126 क्वेश्चन आपने देखा ही नहीं तो बताएंगे कहां से, अब देखा होगा आपने, अब अब जो है यहां पर नहीं, बोर्ड में दिख नहीं रहा था। 126 में हमारा डी सही है, यानी लेखांकन व्यवसाय की भाषा है, लेखांकन व्यवसाय द्वारा आवश्यक सभी सूचनाएं प्रदान किया जाता है, डी सही है, ए सत्य है किंतु आर असत्य है, ये वाला जो है सत्य है। लेखांकन व्यवसाय की बात, लेखांकन व्यवसाय वाला ये सत्य नहीं है, यानी डी आंसर सही है। गुर्दे की पथरी किसके कारण बढ़ती है? ऑक्सलेट, आप लोगों का क्रिस्टलीकरण सबने जानते हैं, ऑक्सलेट का क्रिस्टलीकरण ऑक्सलेट होता है जो गुर्दे की पथरी, आप सभी लोग जानते हैं। अब आते हैं हम लोग 128 की तरफ। 128 क्या है? लाल मिट्टी का रंग लोहे के उच्च अनुपात के बजाय उसके व्यापक प्रसार कारण होता है, इसे आमतौर पर नत्रजन फास्फोरस है। 128वां क्वेश्चन में जो है आपका आते हैं हम लोग, ये आता है ए, यानी दोनों सही है। 128 में ए, 128 का ए सही है। गुरुदेव इतनी मेहनत करो, बाद में पता चलता है पेपर लीक हो गया। भाई कुछ चीजें दुखद होती है, मैं नहीं जानता हूँ क्या हुआ कुछ, ठीक है।
आदर्श सिंह जी बिल्कुल सही कह रहे हैं। चंद्रशेखर यादव हिंदी सब्जेक्ट छोड़ था और जनरल स्टडी दाल भात, ठीक है, जो भी है भाई आप लोग उसको देखिए। मैं बहुत सारी चीज़ों में पढ़ना नहीं चाहता। 128 के बजाय एक सौ उनतीस पर आते हैं। हमारा काम है क्वेश्चन को हल कराना सही सही, तो आप लोगों का काम है बाकी, और हमारा काम तैयारी कराना, बाकी जो गैर कानूनी तमाम चीज़ें ऐसी हो जाती हैं होती हैं मैं नहीं जानता उनके बारे में। एक सौ उनतीस पर आते हैं। एक सौ उनतीस में सी सही है। एक सौ उनतीस क्वेश्चन क्या है ये देख लीजिए। रूबी लेजर नीले प्रकाश पुंज को उत्पन्न किया था, रूबी लेजर लाल प्रकाश पुंज को उत्पन्न किया था। सी यानी ओनली टू, रूबी लेजर ने लाल प्रकाश पुंज को उत्पन्न किया जाता। एक सौ उनतीस में सी है। एक सौ तीस में आते हैं। हार्नबिल पर्व कौन नहीं जानता, नागालैंड नहीं जानता भाई, कौन नहीं जानता, पर हार्नबिल यानी अपना ए में फोर, तो यहाँ पर दो ऑप्शन तो ऐसे एलिमिनेट हो गए। अब आ गया आपका कौन सा, सी पे आ जाइए, आपका सी, सी सही आंसर है। हार्नबिल और ये वाला, इसका हार्नबिल वाले का और संगाई पर्व राजहंस पर्व, ये सी आंसर सही था। एक सौ तीस में आंसर सी आपका सही है। फिर आते हैं एक सौ इकतीस पर। एक सौ इकतीस वाला क्या क्वेश्चन है ये पहले देख लीजिए, फिर आगे इसका आंसर करेंगे। एक सौ इकतीस, एक सौ बत्तीस, एक सौ तैंतीस, एक सौ इकतीस क्या कह रहा है ये पहले चर्चा हो जाए, फिर आगे बात बढ़ाते हैं। एक सौ इकतीस नंबर का क्वेश्चन है क्या और इसका आंसर डी है। इसका है यूरोप के किस देश की राजधानी नहीं है, यूरोप के किस राजधानी नहीं है। ये जो है देखिए रीगा, रॉटरडम, जागरेब, ज्यूरिख, दो और चार नहीं है, जो है कह रहा है यूरोप के किसी देश की राजधानी नहीं है, जो है ये आपको बताना है। तो डी क्यों कह रहा है ये आप लोगों को हम लोग देख लेते हैं। दो और चार, लाटविया, रीगा सभी लोग जानते हैं, रॉटरडम ये यूरोप के किसी देश की राजधानी नहीं। हाँ ठीक है, दो और चार, दो और चार ये शहर है, राजधानी नहीं है। शहर तो है बट राजधानी नहीं है। दो और चार, रॉटरडम जो है, रॉटरडम और ज्यूरिख ये शहर तो है, राजधानी नहीं है। शहर तो है भैया लेकिन राजधानी नहीं है। बत्तीसवें में आइए, आदिम निर्वाहक कृषि के संबंध में बताइए, झूमिंग कहाँ है, मिल्पा कहाँ है, लदांग कहाँ है। ज्योग्राफी में निश्चित तौर पर क्वेश्चन आसान आए हैं, ज्योग्राफी में निश्चित तौर पर क्वेश्चन आसान आए। मैं कह सकता हूं ज्योग्राफी ने बहुत राहत दी है, जबकि ज्योग्राफी इतना आसान कभी आरओ में आता नहीं था। ज्योग्राफी के क्वेश्चन देखकर आरओ में लोगों के पसीने छूट जाया करते थे, लेकिन इस बार निश्चित तौर पर ज्योग्राफी ने राहत दी है आप लोगों को बहुत ज्यादा। करंट अफेयर्स के थोड़ा क्वेश्चन वन लाइनर से ज्यादा और बढ़ा चढ़ा, तमाम ऐसे मतलब जो है कई लाइनों में थे वो थोड़े टफ थे, लेकिन ज्योग्राफी निश्चित तौर पर आसान था, कहीं डाउट नहीं था। ये ऑपरेशन अजय वगैरह सब पढ़ाया गया था, ये आप लोगों देखते हैं। और ये तो सब रिपीटेड क्वेश्चन है, जूमिंग वूमिंग सब वो नहीं, जो है बी इसका सही आंसर है। एक सौ बत्तीस में बी, एक सौ बत्तीस में बी कौन सा जोड़े सही हैं, यानी एक और दो, जूमिंग दक्षिणी पूर्वी एशिया आपका जो है, और ये आपका मिल्पा आपका हो गया मैक्सिको, ठीक है। तो आपका 132 में बी सही है। अब 133 में ए, 133 कह रहा है ऑपरेशन अजय, ऑपरेशन विदेश मंत्री जयशंकर ने ऑपरेशन अजय शुरू करने की घोषणा की। ये युद्धग्रस्त इजराइल में फंसे भारतीय लानों लाने की बात हुई थी। ए और दो दोनों सही है, ए आंसर सही है, ए ऑप्शन सही है, ए ऑप्शन सही है इसका। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग और अब जो है क्वेश्चन पहुंच गए लास्ट में, एकदम आखिरी में आ गए भाई, आखिरी में बस एक दो तीन मिनट का काम है, फिर आपको अगली रणनीति बताते हैं क्या करना है, कौन सा एग्जाम आ रहा है, कौन सी तैयारी करनी है, कैसे करनी है, कितना कटाव, एक बार फिर से रिपीट करते क्लास को एंड करेंगे। तो बस दो मिनट और आप लोग जो है थोड़ा धैर्य बनाए रखेंगे, बस काम खत्म करेंगे। अब अब आगे 134 नंबर पर, 134 नंबर में ए सही है, आप सभी लोग जानते हैं इसको। क्या है, अनुच्छेद 124 उच्चतम न्यायालय का अभिलेख न्यायालय होना सही है बस, और जो है सही सुमेलित नहीं है, ये गलत कर दिया आपका, अभिलेख न्यायालय नहीं है, यही आपका क्वेश्चन जो है, है यानी यही आपका ऑप्शन राइट है। 132 उच्चतम न्यायालय की अपीलीय अधिकारिता है, 143 उच्चतम न्यायालय की परामर्श शक्ति है, 136 उच्चतम न्यायालय के द्वारा अपील के विशेष इजाजत है, लेकिन यही वाला जो है सही सुमेलित नहीं है, यानी A is the right answer of your question, A ही है आपको जो आंसर देना, यही सही सुमेलित नहीं है, और जो सही सुमेलित नहीं है वही आपका आंसर है, यानी ए सही आंसर है, आंसर ए है। 135 में आ जाइए, पिछवाई चित्रकला किस देवता से संबंधित है, ये क्वेश्चन कठिन है, जैसे कुछ क्वेश्चन बहुत कठिन हो जाते हैं। पिछवाई चित्रकला की बात की जाए तो किससे संबंधित है आप देख लीजिए, श्रीनाथ जी, श्री कृष्ण जी, ये सही है, तो पैंतीस सी सही है, नाथ जी श्री कृष्ण। साइमन कमीशन के बारे में 136वां क्वेश्चन है, जिसमें ओनली वन एक जो है ओनली वन सही है, यानी बी ऑप्शन राइट है। साइमन इसे दो बार, साइमन कमीशन वाला दो बार भारत का दौरा 11 अक्टूबर को इतना तक था, ये सब जो है नहीं है, यानी ओनली वन, ओनली वन दो बार भारत का दौरा किया था, बाकी ये अक्टूबर वाला काम गड़बड़ है, ये इसका ऑप्शन बी सही है। अब आते हैं एक सौ सैंतीस नंबर पर, देखते हैं इसको हल मैंने नहीं किया है, इसको ये दोनों जो रीजनिंग के क्वेश्चन मैंने हल नहीं किया, आप लोग देख लीजिएगा, इसको जो है सैंतीस अड़तीस आप लोग देख लीजिएगा, बाद में करेंगे इसको जो है, ठीक है। आगे देख लीजिए एक सौ उनतालीस पर हम लोग चलते हैं और 140 पर चलते हैं। एक सौ उनतालीस, ये रीजनिंग वाले दोनों क्वेश्चन आप लोग मिला लीजिएगा या बाद में व्हाट्सएप कर दीजिएगा, मैं हल कर दूंगा घर पर की, तो घर घर पर हल करेंगे। अभी मैंने इसको हल नहीं कर पाया, देख नहीं पाया जल्दबाजी में, ठीक है, तो आप लोग देखिएगा। आगे बढ़ते हैं एक सौ उनतालीस नंबर पर, एक सौ उनतालीस में बी सही है। बी क्या है आपका एक सौ उनतालीस में, ये भारतीय कृषि प्रणाली अनुसंधान संस्थान वाराणसी, यही सही सुमेलित नहीं, यही है सही सुमेलित नहीं, यही बी आंसर आपका सही है, आपका आंसर यही बी सही है। 140 वाले का आंसर भी शायद इसमें नहीं है, इसको देख लिया जाएगा। अंग्रेज सामग्री ग्रेनाइट को चट्टान पर स्थापित करना, तो कौन सा कथन सत्य है? 140 वाले का भी क्वेश्चन अभी हम नहीं देख पाए हैं, तो तीन या चार क्वेश्चन का आंसर हम लोग नहीं देख पाए हैं। अब आते हैं सीधा कटाव पर। कटाव 122 से प्लस है, 122 से कम नहीं है, तो आप जो है चिंता ना करिए, तुरंत स्टार्ट कर दीजिए जो है मेंस की तैयारी। और 15 तारीख से हमारा जो चलेगा ही, बाकी कहीं से जहां से भी करना होगा। पत्र लेखन वगैरह हमने पहले कराया भी था, और पत्र लेखन हूबहू वही जो शासन सत्ता में चलते हैं, जो standard format of letter writing, संक्षेपण वायन जो है आपका जो पैराग्राफ, सब कुछ यहाँ से हम लोग कराएंगे। शासकीय पत्र, शासकीय सूचना, कार्यालय के आप कार्यालय आदेश, अनुस्मारक, परिपत्र, शासकीय, सब कुछ हो जाएगा, कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। आप लोग साथ में जुड़े रहिए, और जिसको आगे से किसी कोर्स के बारे में जानकारी करनी है वो आप इस नंबर पर बात कर सकते हैं, six three nine two zero eight two six one five पर व्हाट्सएप या save call seven four five eight zero four one seven double two पर। बाकी इलाहाबाद हाई कोर्ट का जो है अठारह तारीख से स्टार्ट हो रहा है, टेस्ट सीरीज कल से शुरू हो रही है। पंद्रह तारीख से ये UPPSC RO ARO का मेंस, आप लोग जो चाहे आप जुड़ सकते हैं, अन्यथा कहीं से भी पढ़ सकते हैं। मेहनत कीजिए, तैयारी कीजिए, बेस्ट ऑफ लक। और जो है आपका आप मिला लीजिए, आप 122 प्लस बन रहा है तो घबराने की जरूरत नहीं है, शुरू कर दीजिए आज से ही, अभी से ही। धन्यवाद, गुड नाइट, नमस्कार, शुभ रात्रि।